हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं।
हेलो नमस्कार, जय हिंद। आज का टॉपिक है मानव रोग, human disease. बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है आज का। कोई ऐसा एग्जाम नहीं होता जिसे मानव रोग से, जहाँ साइंस पूछा जा रहा हो मानव रोग से संबंधित क्वेश्चन ना आ रहे हों, एक दो जरूर ही आ जाते हैं। लेकिन रोग क्या है, रोग क्या आता है, सबसे बड़ी पहला क्वेश्चन तो यही है। तो सामान्य शारीरिक क्रियाओं का न होना है। शरीर में जो सामान्य रूप से शारीरिक क्रियाएं होती हैं, अगर उनका सामान्य रूप से शारीरिक क्रियाएं जो नहीं होती हैं तो उन्हें ही रोग कहते हैं। यदि किसी मनुष्य में जीवों के संक्रमण, पोषण अनियमितताओं, अनुवांशिक कारणों अथवा अन्य किसी भी कारण से यदि सामान्य शारीरिक क्रियाएं न हो तो इसी अवस्था रोग कहलाती है। यानी कि किसी भी कारण से शारीरिक क्रियाएं न हो, जितनी भी जैविक तंत्र होते हैं अच्छे तरह से जैविक तंत्र क्रियाशील है तो ठीक है, अच्छी तरह से नहीं क्रियाशील है, किसी कारणवश उसमें अनियमितता आ जाती है तो उसी को रोग बोलते हैं। <clears throat> तीन प्रकार के शब्द हमको देखने को मिलते हैं महामारी के संबंध में। एक पैंडेमिक, इंडेमिक, एक एपिडेमिक, एक पेंडेमिक। पेंडेमिक, पैन मतलब पूरा, पी मतलब पूरा, तो पेंडेमिक ऐसा है जो लगभग पूरे विश्व में फैल जाता है। जब कोई महामारी पूरे विश्व में फैल जाती है तो उसे पेंडेमिक बोलते हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल कोविड-19 फैला था तो पेंडेमिक था। एक होता है इंडेमिक, इंड, यहाँ शब्द आया है इंड, END, end का मतलब अंत, और ऐसी महामारी जिसका लगभग अंत हो चुका है, थोड़ा बहुत बचा हुआ है, यानी कि किसी विशेष क्षेत्र में पाया जाता है यह, जैसे घोंघा। और बीच वाली को एपिडेमिक कहते हैं। एपिडेमिक मतलब कि कुछ राज्यों अथवा कुछ देशों में फैला हुआ, पूरे पूरे विश्व में नहीं फैला है और बिल्कुल छोटे क्षेत्र में भी नहीं फैला है, यानी कुछ राज्यों अथवा कुछ देशों में फैला हुआ है, जैसे डेंगू, मलेरिया, ये एपिडेमिक है। एक होता है रोग कारक पैथोजन्स, ये बार बार आएगा, पैथोजन्स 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 बार बार आएगा। हिंदी में इसे रोग कारक कहते हैं, लेकिन बार बार पैथोजन शब्द ही आपको देखने को मिलेगा, हम भी बार बार पैथोजन्स ही बोलेंगे। वह जीव जो किसी अन्य जीव के शरीर में रोग उत्पन्न करता है उसी को पैथोजन्स कहते हैं। जैसे मनुष्य के शरीर में वायरस घुस जाता है तो रोग उत्पन्न कर देता है, बैक्टीरिया, निमेटोड्स, प्रोटोजोआ इत्यादि अंदर प्रवेश कर जाते हैं तो रोग उत्पन्न कर देते हैं, अलग अलग प्रकार के रोग उत्पन्न करते हैं। तो <clears throat> वो छोटे जीव जो हैं, चाहे वो बैक्टीरिया हो, चाहे वायरस हो, चाहे नेमाटोड्स हो, चाहे प्रोटोजोआ हो, इन सबको पैथोजन्स बोलते हैं। For example virus, bacteria, protozoa, fungus, nematodes.
रोगवाहक वेक्टर क्या होता है? रोगवाहक, वाहक मतलब वहन करना, यानी कि रोग का वहन करते हैं ये। रोग का वहन करने का मतलब कि इनके पास खुद ही पैथोजन उपस्थित होता है। ये पैथोजन्स जो रोग उत्पन्न करता है उसे पैथोजन्स बोलते हैं। हमने बताया बार बार पैथोजन शब्द यूज करेंगे। तो रोगवाहक क्या होते हैं? जिनके पास खुद ही पैथोजन उपस्थित होता है। ऐसे जीव जो किसी पैथोजन्स को अपने शरीर में पोषण एवं आवास प्रदान करते हैं और उसे मानव शरीर तक पहुंचा देते हैं। वेक्टर का है ना, वाहक है, तो वहन करते हैं, पहुंचा देते हैं। फॉर एग्जाम्पल मादा एनिफ्लीज मच्छर। मादा एनिफ्लीज मच्छर में वायरस होता है उनके पास, उनके शरीर में, और वो वायरस उनके शरीर में ही अपना पोषण प्राप्त करता है, वहीं पर रहता है, वहीं पर पोषण प्राप्त करता है। और जब वह मच्छर मनुष्य को काट लेता है तो वह वायरस मनुष्य के शरीर में प्रवेश कर जाता है और रोग उत्पन्न हो जाता है। <clears throat> इस प्रकार से मादा एनिफ्लीज मच्छर जो है रोगवाहक अथवा वेक्टर हो गया। एक होता है वाहक कैरियर। आप देखे होंगे गाड़ियों में होता है गुड्स कैरियर, यानी कि सामान को एक स्थान से दूसरे स्थान ले जाने वाला। तो कैरियर का अर्थ है एक जगह से दूसरे जगह वहन कर ले जाना। तो ये जीव किसी पैथोजन्स को वातावरण से उठाकर एक स्थान से दूसरे स्थान तक पहुंचा देते हैं, जैसे भोजन जल तक अथवा जल तक। जैसे मक्खी, हाउस फ्लाई, ये हमारे घर में जो मक्खी उड़ती हैं हाउस फ्लाई, वो क्या करती हैं, किसी गंदगी वाले स्थान पर जब बैठती हैं तो उनके शरीर में गलती से, वो जानबूझ के नहीं चिपकाती हैं, लेकिन उनके शरीर में अगर वहाँ पैथोजन्स है तो उनके शरीर में चिपक जाता है वो पैथोजन्स। और वही मक्खी जब उड़कर घर तक आती है और भोजन जो होता है भोजन पर बैठती हैं तो वो पैथोजन जो उनके शरीर पर चिपका है भोजन में आ जाता है और उसे हम खा लेते हैं तो बीमार पड़ जाते हैं। तो <clears throat> मक्खी क्या हुई? वाहक हुई, कैरियर हुई। आशय एक होता है आशय रिजर्वर। आशय का इसका इनका आशय नहीं होता है, यानी कि मनुष्य को बीमार करना इनका आशय नहीं होता है, लेकिन गलती से मनुष्य बीमार होता है। कैसे? ये पैथोजेंस को अपने शरीर में पोषण प्रदान करते हैं, जरूर करते हैं, परंतु पैथोजेंस को मनुष्य शरीर तक नहीं पहुंचाते हैं, ये फलों तक पहुंचाते हैं। जैसे चमगादड़, चमगादड़ क्या करता है, उनके शरीर में ही पैथोजेंस होता है, वहीं पर उसका पालन होता है, वहीं पर आता है पैथोजेंस। और जब वह ये कभी भी चमगादड़ मनुष्य के शरीर तक नहीं पहुंचाती है, ये क्या करती है, फलों पर बैठती है, फलों खाने के लिए, और फलों पर बैठती है। जब फलों पर बैठती है तो फलों पर ही इनके शरीर से निकलकर पैथोजेंस फलों में चिपक जाते हैं, और वहीं फल जब हम लोग खाते हैं तो वो पैथोजन शरीर में इंटर कर जाते हैं, तो आदमी बीमार पड़ जाता है।
एंटीजन और एंटीबॉडी क्या है? एंटीजन ऐसे पैथोजन्स, अभी हमने पैथोजन्स देखा ना, एंटी <clears throat> virus, bacteria, protozoa इत्यादि। तो पैथोजन्स जो है जब शरीर के अंदर आते हैं तो शरीर के अंदर आने वाले सभी पदार्थ को, चाहे पैथोजन्स हो चाहे कोई अन्य हो, उसको एंटीजन कहते हैं। वह बाहरी पदार्थ जो शरीर में प्रतिरक्षा तंत्र को सक्रिय कर दे, प्रतिरक्षा तंत्र को सक्रिय कर दे, उसे एंटीजन बोलते हैं। जब कोई भी शरीर के अंदर बाहर, शरीर के बाहर से शरीर के अंदर कोई पदार्थ आता है तो हमारा इम्यून सिस्टम जो है, इम्यून सिस्टम एक चैप्टर आगे पढ़ेंगे उसको, प्रतिरक्षा तंत्र। तो इम्यून सिस्टम जो है उस बॉडी के खिलाफ एक अन्य बॉडी तैयार करने लगती है, उसको लड़ने के लिए, उससे उसको नष्ट करने के लिए एक अन्य बॉडी तैयार करने लगती है। उस अन्य बॉडी जो तैयार होती है उसको बोलते हैं एंटीबॉडी, और जो बाहर से आता है उसे बोलते हैं एंटीजन। वहाँ पर दोबारा इन दोनों को पढ़ेंगे। तो एंटीबॉडी क्या है? हमारे शरीर में प्रतिरक्षा तंत्र द्वारा निर्मित एंटीजन को नष्ट या सक्रिय करने वाला पदार्थ है। एक होता है इंटरफेरॉन, संक्रमण की स्थिति में स्रावित प्रोटीन पदार्थ जो वायरस की वृद्धि एवं संक्रमण को रोकता है उसे इंटरफेरॉन कहते हैं। जैसे फॉर एग्जांपल <clears throat> आसान लैंग्वेज में समझाएं तो अगर कोई पैथोजन्स है और आँख में पड़ गया, आँख के रास्ते से शरीर में इंटर करना चाहता है, तो जो ही वो आँख में पड़ेगा तो हमारा शरीर का जैविक तंत्र क्या करेगा, आंसू रिलीज कर देगा। आंखों से आंसू आने लगेंगे और आंसू जब आने लगेंगे तो आंसुओं के साथ वो बहकर बाहर चला जाएगा। तो ये काम करता है इंटरफेरॉन। इस प्रकार का इंटरफेरॉन काम करता है। टीका, वैक्सीन क्या होता है? हमारे शरीर में किसी पैथोजन के प्रति एंटीबॉडी के निर्माण को प्रेरित करता है। दरअसल जब कोई बाह्य पदार्थ हमारे शरीर के अंदर प्रवेश करता है पहली बार, तो हमारा शरीर का जैविक तंत्र उसे नहीं पहचानता है, और उसे नहीं पहचानता है इसलिए उसके प्रति एंटीबॉडी तैयार करने लगता है, उसको नष्ट करने के लिए, उसको नष्ट करने के लिए एंटीबॉडी तैयार करने लगता है। उसी एंटीबॉडी को लेकर वैक्सीन बना दी जाती है, जिससे किसी अन्य व्यक्ति के शरीर में वैक्सीन जब डाली जाए तो ऑटोमेटिक एंटीबॉडी तैयार होने लगे, और एंटीबॉडी जब तैयार होने लगे तो वो किसी एंटीजन को नष्ट कर दे। प्रतिरक्षा तंत्र में डिटेल्स में देखेंगे इसको। मानव रोग, अब देखते हैं मानव रोग क्या है। human disease दो प्रकार के होते हैं मानव रोग। एक आनुवांशिक रोग होता है जेनेटिक डिसीज, और एक अर्जित रोग होता है एक्वायर्ड डिजीज। आनुवांशिक रोग जेनेटिक डिसीज यानी कि जो विरासत में मिलते हैं, जो माता पिता के से संतानों में आ जाते हैं, उन्हें जेनेटिक डिसीज कहते हैं। यानी कि ये आनुवांशिक होते हैं, पीढ़ी दर पीढ़ी ये प्रजनन करते हैं। अर्जित रोग क्या होता है? अर्जित मतलब किसी की अर्जन करना, एक्वायर्ड करना, यानी कि वातावरण से अर्जित किया जाता है इसे। ये जन्म से नहीं होते हैं, इसे बाहरी वातावरण से ये होते हैं।
अनुवांशिक रोग भी दो प्रकार के होते हैं, गुणसूत्रों की संख्या में परिवर्तन से और गुणसूत्रों की संरचना में परिवर्तन से। हम लोग गुणसूत्र पढ़ चुके हैं सेल वाले टॉपिक में, आप पीछे जाकर देख सकते हैं। तो गुणसूत्रों की संख्या में परिवर्तन की वजह से सामान्य परिस्थिति क्या है? सामान्य परिस्थिति यह है कि मनुष्य में 23 जोड़ी गुणसूत्र होते हैं, 22 जोड़ी ऑटोसोम्स होते हैं और प्लस XY, 22 जोड़ी प्लस XY है तो ये मेल होता है, और 22 जोड़ी प्लस XX है तो ये फीमेल होता है। यानी कि 23 जोड़ी गुणसूत्र, 22 जोड़ी ये ऑटोसोम्स और एक जोड़ी एलोसोम्स, तो 23 जोड़ी गुणसूत्र हमारे शरीर में होते हैं। ये सामान्य परिस्थिति है। लेकिन अगर गुणसूत्रों की संख्या में परिवर्तन हो जाए, 23 जोड़ी यानी कि 46, 23 जोड़ी का मतलब 46, तो 46 ना होकर 45 हो जाए, 44 हो जाए अथवा बढ़ जाए, 46 ना होकर 47 हो जाए, 48 हो जाए, तो ये रोग होता है और इसे आनुवांशिक रोग कहते हैं। क्योंकि गुणसूत्र से संबंधित जो रोग होता है आनुवांशिक रोग ही होता है। गुणसूत्र पर ही जीन होते हैं और जीन विकृत हो जाए, कभी कभी क्या होता है, गुणसूत्रों की संरचना में परिवर्तन होता है, यानी कि गुणसूत्रों की संख्या तो उतना ही है लेकिन उनकी संरचना बदल गई, यानी कि इस पर खराब जीन आने लगे, तो गुणसूत्रों की संरचना में परिवर्तन से भी होता है, इन्हें भी आनुवांशिक रोग कहते हैं। तो आनुवांशिक रोग दो प्रकार के होते हैं, गुणसूत्रों की संख्या में परिवर्तन से और गुणसूत्रों की संरचना में परिवर्तन से। इसी प्रकार से अर्जित रोग भी दो प्रकार के होते हैं, संक्रामक या संचारी रोग इन्फेक्शियस डिसीज और गैर संक्रामक या असंचारी रोग नॉन इन्फेक्शियस डिसीज। संक्रामक रोग क्या है? जो संक्रमण द्वारा एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में फैलते हैं, जैसे जीवाणु जनित रोग, विषाणु जनित रोग, प्रोटोजोआ जनित रोग, कवक जनित रोग और कृमि जनित रोग, सबको पढ़ेंगे अभी। असंक्रामक या गैर संक्रामक रोग क्या है? जो किसी दूसरे में नहीं फैलते हैं, जिसको है उसी को है। जैसे एलर्जी, अगर किसी व्यक्ति को एलर्जी है किसी चीज़ से तो उसके साथ रहने वाले किसी अन्य व्यक्ति से कोई फर्क नहीं पड़ता है उसको। या इसी प्रकार से कैंसर, किसी व्यक्ति को कैंसर है तो उसके साथ रहने वाले व्यक्ति को उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है, कैंसर है तो सिर्फ उसी को है। उसी प्रकार से पोषण विकार होता है, अन्य कोई भी विकार होता है, ये सब गैर संक्रामक या असंक्रामक रोग हैं। अब देखते हैं अनुवांशिक रोग को, और अनुवांशिक रोग में पहले देखेंगे गुणसूत्रों की संख्या में परिवर्तन की वजह से। उससे पहले हम लोग देखते हैं, चार शब्द देखते हैं, ट्राइसोमी, टेट्रासोमी, मोनोसोमी और नलीसोमी। सामान्य परिस्थिति ये है कि 22 जोड़ी गुणसूत्र होते हैं और प्लस XY ये मेल में और फीमेल है तो XX, यानी कि 23 जोड़ी गुणसूत्र होते हैं, 23 जोड़ी। ये सामान्य परिस्थिति है कि मनुष्य में 23 जोड़ी गुणसूत्र होते हैं। तो 23 जोड़ी का मतलब 46, तो 46, 46 ये भी और यहाँ 46, सब में 46 लिख दिया गया। अगर 46 से एक गुणसूत्र बढ़ जाए तो इसे बोलेंगे ट्राइसोमी। कैसे ट्राइसोमी बोलेंगे? 46 गुणसूत्र हमेशा जोड़ी में होते हैं ना, तो 2n लिख दिया गया, 2n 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 2n।
एक गुणसूत्र यहाँ बढ़ रहा है तो +1 लिख दिया गया। अब वो n को छोड़ दिया जाए तो 2 और 1 कितना होगा, 3, तो 3 का मतलब ट्राई, तो इसे ट्राइसोमी बोलेंगे। यानी कि गुणसूत्रों की संख्या में एक गुणसूत्र बढ़ जाता है तो इसे ट्राइसोमी बोलते हैं। इसी प्रकार से अगर गुणसूत्रों की संख्या 2 बढ़ जाती है तो 2 यहाँ और 2 4, यानी कि टेट्रासोमी इसे बोलेंगे। गुणसूत्रों की संख्या एक कम हो जाती है, 46 से कम हो जाती है तो -n, यानी कि 2 - 1 1 बचेगा, तो एक का मतलब होता है मोनोसोमी, एक का मतलब मोनो, तो ये मोनोसोमी से बोलेंगे। और गुणसूत्रों की संख्या में अगर 2 की कमी आ जाए तो 2n - 2, 2 - 2 0 हो जाएगा, 0 का मतलब नल, कुछ नहीं, तो नलिसोमी से बोलेंगे। तो ये शब्द हैं, इसे आप याद करेंगे। ट्राइसोमी, अगर गुणसूत्रों की संख्या एक बढ़ जाती है ट्राइसोमी, गुणसूत्रों की संख्या 2 बढ़ती है तो टेट्रासोमी, एक कम हो जाती है तो मोनोसोमी, और 2 कम हो जाती है तो नलिसोमी। अब हम कभी भी देखें बोलेंगे कि गुणसूत्रों में ट्राइसोमी हो जा रही है तो आप खुद ही समझ लेंगे कि एक गुणसूत्र बढ़ जा रहा है, मोनोसोमी हो जा रही है मतलब एक गुणसूत्र घट जा रहा है, इस प्रकार से। अब देखते हैं गुणसूत्रों की संख्या में परिवर्तन की वजह से होने वाले रोग। गुणसूत्र भी दो प्रकार के होते हैं, एक कायिक गुणसूत्र ऑटोसोम्स और एक लिंग गुणसूत्र एलोसोम्स। हम लोग कोशिका सेल वाले चैप्टर में पढ़ चुके हैं इस बात को। तो कायिक गुणसूत्र ऑटोसोम्स और एक लिंग गुणसूत्र एलोसोम्स। तो कायिक गुणसूत्र में परिवर्तन से कौन कौन से रोग होते हैं? डाउन सिंड्रोम, एडवर्ड सिंड्रोम और पटाई सिंड्रोम। बस आपको याद करना है उसके नाम ही और किस गुणसूत्र में परिवर्तन से रोग होते हैं ये जाता है। तो डाउन सिंड्रोम 21वें गुणसूत्र की ट्राइसोमी हो जाती है। ट्राइसोमी का मतलब एक बढ़ जाता है। 21वें गुणसूत्र कैसे याद करेंगे? तो डाउन सामान्य परिस्थिति क्या है कि 22 जोड़ी प्लस XY अथवा XX, ये होता है सामान्य परिस्थिति। यानी कि ऑटोसोम्स की बात हो रही है यहाँ पर। ऑटोसोम्स कितने होते हैं? 22 जोड़ी ऑटोसोम्स होते हैं, ये सामान्य परिस्थिति है। लेकिन डाउन हो जा रहा है, किसका नाम है? Down syndrome. तो एक डाउन कर दीजिए, 22 में से एक जोड़ी डाउन करेंगे तो 21 जोड़ी हो जाएगा, तो 21वें जोड़ी की ट्राइसोमी होती है। एडवर्ड सिंड्रोम, एडवर्ड 18वें की ट्राइसोमी होती है। एडवर्ड आ रहा है, ड को ऐसे करेंगे 8 बन जाएगा, ड है, ड को ऐसे करेंगे तो 8 बन जाएगा, ऐसे ड है तो ड को ऐसे करेंगे 8 बन जाएगा, तो यहाँ से 8 मिल जाएगा और एक यहाँ से मिलता 18, तो 18वें की ट्राइसोमी हो जाएगी। ट्राइसोमी का मतलब एक गुणसूत्र बढ़ गया, 46 47 हो गया। पटायु सिंड्रोम, कोई लड़के बोलते हैं ना तेरे को पटाऊं, तो तेरे को पटाऊं मतलब कि 13वें की ट्राइसोमी होती है। पटायु सिंड्रोम में 13वें गुणसूत्र पर ट्राइसोमी होती है। अब लिंग गुणसूत्र में परिवर्तन की वजह से कैसे रोग उत्पन्न होते हैं? एक होता है क्लाइनफेल्टर सिंड्रोम, 44 + XYX। सामान्य परिस्थिति यह है कि अगर 44 + XY होता तो ये मेल हो जाता, ये मेल हो जाता है, और यदि 44 + XX होता तो ये फीमेल हो जाता।
यहाँ 44 है प्लस XY है, तो ये मेल हो रहा था, लेकिन क्या हो गया, एक्स और आ गया। तो अगर ये वाई नहीं होता, ये वाई बीच में जो है वाई नहीं होता तो 44 प्लस XX आ जाता, तो ये फीमेल हो जाता। लेकिन ये मेल के भी लक्षण यहाँ आ रहे हैं, फीमेल के भी आ रहे हैं, यानी कि 44 प्लस XY भी बन रहा है और 44 प्लस XX भी बन रहा है, दोनों बन रहा है। तो मेल के भी लक्षण इसमें आएंगे और फीमेल के भी लक्षण इसमें आएंगे। इसे बोलते हैं ट्रांसजेंडर। यहाँ पर क्या हो रहा है, लिंग गुणसूत्र में ट्राइसोमी हो रही है, एक बढ़ रहा है। टर्नर सिंड्रोम ऐसे ही होता है, टर्नर सिंड्रोम 44 प्लस एक्स, वही बात है, 44 प्लस XY होता तो मेल, 44 प्लस XX होता तो फीमेल। अगर यहाँ वाई पर होता, वाई होता तो मेल हो जाता, अगर वाई ना होकर ये एक्स होता तो XX, तो ये फीमेल हो जाती। लेकिन वाई भी नहीं है और एक्स भी नहीं है, 44 प्लस एक्स है। मेल में क्या होता है, XY होता है, एक्स एक होता है एक वाई, लिंग गुणसूत्र में एक एक्स होता है एक वाई होता है, और फीमेल में दोनों एक्स होते हैं। अगर आपको दो रोटी खाना है, दो रोटी की जरूरत है, दो रोटी में आपका पेट भरता है और आपको सिर्फ एक ही रोटी दिया जाए तो आपका पेट तो नहीं भरेगा, लेकिन काम तो चला ही लेंगे ना, काम चली जाएगा। तो फीमेल में क्या है, दो एक्स चाहिए, लेकिन यहाँ पर एक ही एक्स मिल रहा है, तो सब कुछ डेवलप तो नहीं होगा लेकिन काम चल जाएगा। तो काम चल जाएगा मतलब ये सामान्य फीमेल होती हैं, सामान्य फीमेल नहीं होती है लेकिन देखने में सामान्य जैसे लगती हैं। तो फिर अगला वाला एक्स नहीं है जो, उसका क्या फर्क पड़ता है, उसका फर्क ये पड़ता है कि ओवरी बढ़िया से डेवलप नहीं होती है, और ओवरी डेवलप जब नहीं होती है तो ये बच्चे पैदा नहीं कर पाती हैं, इन्हें बांझ कहते हैं, सर्टाइल कहते हैं, टर्नर सिंड्रोम। इसमें एक एक्स डिलीट हो जाता है, यानी कि इसे लिंग गुणसूत्र मोनोसोमी बोलेंगे। जैकब सिंड्रोम ऐसा होता है, जैकब सिंड्रोम 44 plus XY Y, X Y X Y 44 plus XY, यानी कि सामान्य मेल हो गया इतना तो, लेकिन एक और वाई आ गया, और वाई किसको रिप्रेजेंट करता है, मेल को। तो मेल तो पहले से था, एक और वाई आ गया, यानी कि डबल मेल हो गया, तो क्या इसके दो लिंग हो जाएंगे? नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है। लेकिन ये जैकब सिंड्रोम वाले इन्हें सुपर मेल कहते हैं। सुपर मेल क्यों? क्योंकि मेल के दो लक्षण आ गए। ये मेल क्या होते हैं, बहुत लंबे चौड़े होते हैं, 7 फीट 8 फीट के लंबे होते हैं, बहुत मोटे होते हैं, हेल्थ होता है उनमें, बॉडी टाइप के होते हैं ये लोग, यानी कि पहलवान जैसे, बहुत बड़े पहलवान जैसे दिखते हैं ये, तो इन्हें जैकब सिंड्रोम बोलते हैं।
इसी प्रकार से जिस प्रकार से जैकब सिंड्रोम होता है पहलवान जैसे, उसी प्रकार से मेटा फीमेल सिंड्रोम होता है। यहाँ शब्द है फीमेल, तो मेटा फीमेल से होता है, फीमेल में होता है, यानी कि पहलवान होता है। जिस प्रकार से यहाँ पहलवान होते हैं जैकब सिंड्रोम, उसी प्रकार से यहाँ पहलवान होते हैं। यानी कि 44 + XX ये फीमेल के लक्षण है, अभी तक फीमेल है, लेकिन एक और एक्स आ गया तो फीमेल के डबल लक्षण हो गए। तो ये भी बहुत बड़ी महिला होती हैं, कई ऊंचा ऊंचा महिला होती है, मोटी तगड़ी होती है, हेल्थ घर होती है बहुत ज़्यादा, तो ये पहलवान जैसी होती है, इन्हें सुपर फीमेल बोलते हैं। अब गुणसूत्रों की संरचना में परिवर्तन से अनुवांशिक रोग दो प्रकार के थे, गुणसूत्रों की संख्या में परिवर्तन और गुणसूत्रों की संरचना में परिवर्तन। संख्या में परिवर्तन ऑटोसोम्स में परिवर्तन, एलोसोम्स में परिवर्तन। अब गुणसूत्रों की संरचना में परिवर्तन ऑटोसोम्स में परिवर्तन से और एलोसोम्स में परिवर्तन से। कायिक गुणसूत्र ऑटोसोम्स में परिवर्तन से होने वाले रोग कौन से होते हैं? Thalassemia, sickle cell anaemia, phenylketonuria, alkaptonuria, cri du chat, Philadelphia, galactosemia. Thalassemia और सिकल सेल एनीमिया, इसमें आपको शब्द दिख रहा है एनीमिया। एनीमिया आपको शब्द यहाँ दिख रहा है, यहाँ तो डायरेक्ट एनीमिया लिखा हुआ है और यहाँ से यहाँ एनीमिया शब्द दिख रहा है आपको। तो इन दोनों में शब्द आपको दिख रहा है एनीमिया, और एनीमिया का सीधा सा मतलब होता है ब्लड की कमी, खून की कमी। और एनीमिया मतलब ब्लड की कमी, खून की कमी, और खून की कमी मतलब आरबीसी की कमी। तो इन दोनों रोगों में थैलेसीमिया और सिकल सेल एनीमिया में आरबीसी विकृत हो जाती है, यानी कि आरबीसी विकृत हो जाती है तो ब्लड की कमी हो जाती है। तो इन दोनों रोग जो इनको होता है उनको बार बार ब्लड देना पड़ता है, इस रोगी को बार बार ब्लड देना पड़ता है इन दोनों रोगियों को, थैलेसीमिया और सिकल सेल एनीमिया वाले को। लेकिन एक चीज है कि थैलेसीमिया और सिकल सेल एनीमिया क्या है, ब्लड की कमी है, मतलब आरबीसी की कमी है, विकृत आरबीसी है, तो इनको कभी मलेरिया नहीं होता है। मलेरिया क्यों नहीं होता है? क्योंकि मलेरिया होता है प्लाज्मोडियम प्रोटोजोआ से, और प्लाज्मोडियम प्रोटोजोआ आरबीसी से ही अपना पोषण प्राप्त करता है। और जब आरबीसी की कमी है, आरबीसी विकृत है, खून की कमी मतलब आरबीसी की कमी, और आरबीसी विकृत है मतलब इनको मलेरिया नहीं हो सकता है दोनों को। लेकिन मलेरिया से बड़ा रोग यहाँ पर है कि हमेशा इनका ब्लड चेंज करना पड़ता है सिकल सेल एनीमिया और थैलेसीमिया वाले व्यक्ति को। थैलेसीमिया 16वें गुणसूत्र के रिसेसिव होता है और सिकल सेल एनीमिया 11वें गुणसूत्र के रिसेसिव से होता है। सिकल थैलेसीमिया 16वें गुणसूत्र की रिसेसिव से और सिकल सेल एनीमिया 11वें गुणसूत्र की रिसेसिव से। अब रिसेसिव क्या होता है? रिसेसिव का अर्थ होता है कि रोग तभी प्रकट होता है जब जोड़ी के दोनों गुणसूत्र पर एलील हों। जोड़ी के जब दोनों गुणसूत्र पर एलील होंगे तभी रोग प्रकट होता है, अन्यथा नहीं होता है। इसको आसान भाषा में यहाँ भी हम समझाएंगे आपको।
नेक्स्ट है फिलाडेल्फिया, फिनाइल कैप्टोन्यूरिया और एल कैप्टोन्यूरिया, फिनाइल कैप्टोन्यूरिया और एल कैप्टोन्यूरिया। यहाँ पर आपको शब्द दिख रहा है यूरिया, और मनुष्य का उत्सर्जी पदार्थ क्या है? यूरिया। मत्स्य को छोड़कर और पक्षी को छोड़कर बाकी सभी वर्ग यानी कि उभयचर, सरीसृप और स्तनधारी, ये सब यूरिया का उत्सर्जन करते हैं। इनका उत्सर्जी पदार्थ क्या होता है? यूरिया। यहाँ दोनों में यूरिया आपको दिख रहा है, और यूरिया जो यूरिया दिख रहा है मतलब मूत्र से संबंधित ये रोग होगा। तो ये दोनों मूत्र से संबंधित रोग हैं, फिनाइल कैप्टोन्यूरिया, एल कैप्टोन्यूरिया। इन दोनों में होता क्या है कि व्यक्ति जब मूत्र विसर्जन करता है तो वायु के संपर्क में आने से, जो ही वायु के संपर्क में आता है उनका मूत्र काला पड़ जाता है, काले रंग का पड़ जाता है। तो ये होते हैं फिनाइल कैप्टोन्यूरिया, एल कैप्टोन्यूरिया। तीसरे गुणसूत्र के रिसेसिव से ये होते हैं, तीसरे गुणसूत्र के रिसेसिव से होते हैं। रिसेसिव क्या होता है अभी बताएंगे। और तीसरा गुणसूत्र के होते हैं यूरिया, जो सामान्य यूरिया जो होती है खेत में जो डालते हैं यूरिया, उसमें NPK होता है। क्या होता है? NPK, यानी कि तीन तत्व होते हैं, नाइट्रोजन, फास्फोरस और पोटेशियम। NPK होता है यानी कि तीन होते हैं, तो तीन होते हैं तो यहाँ से याद कर सकते हैं कि थर्ड गुणसूत्र की, तीसरे जोड़ी वाले गुणसूत्र की रेसेसिव ये दोनों होते हैं। अब नेक्स्ट है क्राइडोचैटिया या क्राइडोकैटिया भी बोल सकते हैं, क्योंकि CH को क भी बोला जाता है, तो कोई लोग क बोलते हैं, कोई च बोलता है, तो क्राइडोकैटिया बोलें आप या क्राइडोचैटिया बोलें, ज़्यादा अच्छा होगा क्राइडोकैटिया बोलें। क्राइडोकैटिया क्या होता है? पांचवें गुणसूत्र के रिसेसिव होता है। पांचवें गुणसूत्र मतलब ये क्राइडू, यहाँ पे डू आया है और डू से आप पांच याद कर सकते हैं, डू पांच जैसा दिखता है ना आपको, डू पांच जैसा दिखता है, तो पांचवें गुणसूत्र पर रिसेसिव से होता है ये क्राइडोकैटिया। क्राइडोकैटिया में क्या होता है? कैटिया शब्द जो है कैट से बना है, कैट, कैट मतलब बिल्ली, और क्राई मतलब चिल्लाना, रोना। जब बच्चे, रोग बच्चों में होता है कि क्योंकि बच्चे ही चिल्लाते रोते हैं, तो जब बच्चे चिल्लाते हैं और रोते हैं तो बिल्ली जैसी आवाज़ आती है, लगता है कि बिल्ली बोल रही है, बिल्ली रो रही है, तो बिल्ली जैसी आवाज़ आती है, इसीलिए इसे क्राइडोकैटिया बोलते हैं। नेक्स्ट है फिलाडेल्फिया। फिलाडेल्फिया 22वें गुणसूत्र के रिसेसिव होता है, 22वें और 9वें के। इसी प्रकार से होता है गैलेक्टोसीमिया, 13वें और 9वें गुणसूत्र के रिसेसिव से ये होता है। फिलाडेल्फिया को ब्लड कैंसर भी बोलते हैं, क्योंकि ब्लड में होता है, क्योंकि ये अस्थि मज्जा में ये होता है और अस्थि मज्जा में ही ब्लड का निर्माण होता है ना, तो इसलिए फिलाडेल्फिया को ब्लड कैंसर भी बोलते हैं। गैलेक्टोसीमिया 13वें गुणसूत्र के और 9वें। सीमिया क्या कह रही है कि तुम्हारा गला दबा दूं, सीमिया मतलब सीमिया से याद करेंगे सीमा, सीमा कोई है तो सीमा कह रही है कि तुम्हारा गला दबा दूं, तो तुम बोल रहे हो कि नो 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 ना दबाओ, तो सीमिया यानी कि तेरा गला दबा दूं, तेरा गला दबा दूं, मतलब 13वें गुणसूत्र के रिसेसिव से होता है, तो आप बोलते हैं नो नो, मतलब 9वें गुणसूत्र के रिसेसिव से भी ये रोग उत्पन्न होता है।
गैलेक्टोसीमिया, 13वें और 9वें, यहाँ से याद कर सकते हैं। अब लिंग गुणसूत्र आलोसम्स में परिवर्तन की वजह से क्या क्या होता है? होमोफीलिया होता है, वर्णांधता अर्थात कलर विजन होता है, कलर ब्लाइंडनेस, और गंजापन होता है, बाल्डनेस। हीमोफीलिया, इसे रॉयल डिजीज कहते हैं। रॉयल डिजीज क्यों? क्योंकि ब्रिटेन के शाही परिवार में सबसे पहले इस रोग को देखा गया था, इसलिए इसे रॉयल डिजीज कहते हैं। क्रिसमस फैक्टर बोलते हैं क्योंकि क्रिसमस के दिन ही इस रोग की खोज की गई थी, इसलिए इसे क्रिसमस फैक्टर कहते हैं। ये एक्स गुणसूत्र पर विकृत जीन आ जाने से ये रोग उत्पन्न होता है। हीमोफीलिया 44 + XY ये मेल है, और 44 + XX ये फीमेल है। मेल में होता है 44 + XY और फीमेल में होता है 44 + XX। लिंग गुणसूत्र में परिवर्तन है, यानी कि XY अथवा XX में परिवर्तन ये होगा। अब ये क्या है? एक्स गुणसूत्र पर विकृत जीन आ जाने से होता है। तो एक्स गुणसूत्र पर विकृत जीन आ जाना यानी कि एक्स गुणसूत्र ये मेल में भी है और एक्स गुणसूत्र फीमेल में भी है। तो एक्स गुणसूत्र सपोज करिए एक डॉट लगा रहे हैं, मतलब सपोज करिए वो विकृत जीन आ गया है, मतलब खराब जीन, विकृत जीन मतलब खराब जीन। तो एक्स गुणसूत्र पर खराब जीन आ गया है, तो एक्स गुणसूत्र मेल में भी होता है और एक्स गुणसूत्र फीमेल में भी होता है। अब देखिए यहाँ पर मेल में एक ही एक्स था, दूसरा तो वाई होता है तभी तो मेल है। मेल में एक एक्स था और एक एक्स ही खराब हो गया, खराब जीन आ गए, मतलब दूसरा कोई एक्स उसके पास बचा नहीं है। तो इसलिए मेल जो होता है तुरंत रोगी हो जाता है, उसको हीमोफीलिया तुरंत हो जाती है। और फीमेल में क्या है, फीमेल में दो एक्स हैं, एक एक्स पर खराब जीन आ गए हैं, लेकिन दूसरा एक्स तो अभी बचा हुआ है ना, तो दूसरा एक्स से काम चलेगा अभी। यानी कि ये फीमेल जो होती है तुरंत रोगी नहीं होती है, ये पहले वेक्टर होती है। अब इससे क्या होगा कि इस फीमेल में एक एक्स खराब हो चुका है लेकिन दूसरा एक्स बचा हुआ है, तो ये रोगी तो नहीं है लेकिन वाहक हो गई, वेक्टर हो गई। इससे जो भी संतान पैदा होगा, तो चाहे मेल हो चाहे फीमेल हो संतान, उस संतान में उसके दोनों एक्स खराब हो जाएंगे। अगर फीमेल होगी तो दोनों एक्स खराब हो जाएंगे, मेल होगा तो एक ही खराब होगा, तो वो रोगी हो जाएंगे। इसके संतान जो भी होगा, जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर 44 + XY female हुआ तो 44 + XY, x तो पहले से खराब है, एक एक्स खराब हो गया, ये रोगी हो गया। और फीमेल हुई तो 44 + XY XX, एक रोग पहले से इसका ही खराब था और एक और खराब कर देगी तो ये रोगी हो जाएगी। तो हीमोफीलिया में क्या होता है कि मेल जो होता है तुरंत रोगी होता है, क्योंकि उसके पास एक ही एक्स होता है तो तुरंत रोगी हो जाता है एक्स गुण खराब होने से ही।
फीमेल में क्या होता है, जब एक एक्स पर खराब जीन आ जाते हैं तो दूसरा एक्स अभी बचा रहता है, तो दूसरा एक्स वही काम करता है, क्योंकि दोनों एक्स एक्स ही है ना, दोनों एक ही चीज़ है। तो मेल तुरंत रोगी नहीं होती है, एक पहले वो वाहक होती हैं। एक बार विकृत जीन आ भी गए फीमेल में, सारी मेल बोलती है फीमेल में, तो फीमेल तुरंत रोगी नहीं होती है, वो वाहक होती है। उसकी अगली संतान हाँ रोगी जरूर हो जाती है, लेकिन वह स्वतः रोगी नहीं होती है। तो इसलिए ये मेल में अभी काम चलता है, सॉरी फीमेल में भी काम चलता है, मेल तुरंत रोगी होता है। तो इसलिए इस क्वेश्चन को इस प्रकार से पूछा जाता है कि कौन सा रोग है जो महिलाओं की तुलना में पुरुषों में अधिक होता है, तो ये हीमोफीलिया होता है। ये मेल में तुरंत हो जाएगा, फीमेल में नहीं होगा। हीमोफीलिया है क्या? हीमोफीलिया में जो होता है ब्लड क्लॉटिंग, रक्त का थक्का नहीं बनता। जिस व्यक्ति को हीमोफीलिया होता है उस व्यक्ति को ब्लड क्लॉटिंग, चोट अगर लगती है तो ब्लड निकलता ही रहता है, खून बहता ही रहता है। सामान्य परिस्थिति क्या है, 1-2 मिनट में रक्त का थक्का बन जाना चाहिए और खून बंद हो जाना चाहिए। लेकिन इस व्यक्ति को हीमोफीलिया से ग्रसित रोगी को अगर चोट लग जाता है, ब्लड निकलने लगता है तो बंद नहीं होता है। यही है हीमोफीलिया, जो कि मेल में तुरंत होता है, फीमेल में तुरंत नहीं होता। फीमेल एक बार वाहक बनती है फिर रोगी होती है। इसी प्रकार से होता है वर्णांधता, कलर ब्लाइंडनेस, जिसे डाल्टोनिज्म बोलते हैं। कलर ब्लाइंडनेस, कलर मतलब रंग और ब्लाइंड रंग के लिए जो अंधा हो गया, यानी कि RGB, red, green और ब्लू, लाल, हरा और नीला, इन रंगों में ये विभेद नहीं कर पाता है। जिसको ब्लाइंडनेस हो गया, वर्णांधता हो गया है, वह ग्रीन ब्लू और ग्रीन, रेड और ब्लू में विभेद नहीं कर पाएगा। उसको दिखाएंगे तीनों रंग तो उसको लगेगा कि एक ही जैसा, ये तीनों तो एक ही जैसे हैं, तो विभेद नहीं कर पाता, उसी को वर्णांधता कहते हैं। ये भी एक्स गुणसूत्र विकृत जीन आने से होता है। जिस प्रकार से हीमोफीलिया होता है एक्स गुणसूत्र विकृत जीन आ जाने से, उसी प्रकार से वर्णांधता भी होता है। वही बात फिर आ जाएगी, 44 + XX mail के लिए, 44 + XX, 44 + XY mail के लिए, 44 + XX female के लिए। मेल में एक विकृति जीन आ जाएगा एक्स पर, क्योंकि एक्स पर ही आता है ना, एक्स गुणसूत्र विकृति जीन आने से होता है, तो एक्स पर विकृति जीन आ गया तो वाई काम नहीं कर, वाई तो अपना काम करेगा, एक्स इसके पास एक ही है तो मेल तुरंत रोगी हो जाएगा। और फीमेल में एक्स गुणसूत्र पर अगर विकृत जीन आ भी गया तो एक एक्स बचा हुआ है अभी, तो एक एक्स अपना काम करेगा। तो फीमेल तुरंत रोगी नहीं होती है, पहले वाहक होती है, उसकी अगली संतान रोगी हो जाती है। तो वर्णांधता मेल में तुरंत होता है और फीमेल में तुरंत नहीं होता है, वो पहले वाहक होती है फीमेल। इसी प्रकार से होता है गंजापन, ब्लाइंडनेस, सॉरी बाल्डनेस, गंजापन, बाल्डनेस।
गंजापन मतलब कि आप समझते हैं गंजापन, गंजा व्यक्ति जो होता है बाल नहीं होते हैं, तो गंजापन वाई गुणसूत्र पर विकृत जीन आने से होता है। ये दोनों हीमोफीलिया और वर्णांधता एक्स गुणसूत्र पर विकृत जीन आने से हुए, लेकिन गंजापन वाई गुणसूत्र पर विकृत जीन आने से होता है। इसको इस प्रकार समझा है, 44 प्लस XY, 44 plus XX, ये मेल के लिए XY और ये फीमेल के लिए XX। ये दोनों एक्स गुणसूत्र विकृत जीन आने से होता है, लेकिन ये वाई गुणसूत्र पर, तो वाई पर कोई विकृत जीन आ गया तो ये मेल जो होता है, मेल के पास एक ही वाई है तो मेल तुरंत रोगी हो गया। इसमें भी तुरंत हो जाता है मेल और इसमें भी मेल, क्योंकि एक ही एक्स होता है मेल के पास, एक ही वाई होता है। तो एक्स पर गुण विकृत जीन आ गए तो भी तुरंत रोगी हो गया, वाई पर विकृत जीन आ गए तो भी तुरंत रोगी हो गया। एक्स पर विकृत जाने से हीमोफीलिया वर्णता होगा, वाई पर विकृत जाने से गंजापन होगा। तो वाई पर विकृत जीन आ गया तो तुरंत रोगी हो गया फीमेल, सॉरी मेल। और फीमेल के पास क्या होता है, 44 प्लस XX होता है, दोनों एक्स होते हैं इसके पास फीमेल में। तो फीमेल में तो वाई होता ही नहीं है, जब वाई होता ही नहीं है तो विकृत कैसे होगा, उसमें विकृत जीन कैसे आएंगे जब होता ही नहीं है। तो इसलिए ये रोग जो है फीमेल को नहीं, गंजापन रोग जो है फीमेल को नहीं होता, केवल मेल को होता है। यानी कि महिलाएं कभी भी गंजी आपको नहीं देखेंगी। महिला अगर गंजी है तो बाह्य किसी रोग से हो, वो अनुवांशिक रोग की वजह से गंजी नहीं हो सकती है। अनुवांशिक रोग की वजह से मेल पुरुष गंजा जरूर हो सकता है। तो यही चीज है जो रिसेसिव अभी समझा रहे थे आपको, रिसेसिव क्या होता है बताए थे, आगे समझाएंगे। तो यही चीज रिसेसिव है। आपने देखा कि महिला पर एक एक्स पर विकृत जीन आ गए, लेकिन एक एक्स बचा है, इसलिए अभी वेक्टर है, वाहक है, लेकिन रोगी नहीं है महिला। जब दोनों एक्स इसका खराब होगा तभी ये रोगी होगी। तो रिसेसिव का यही मतलब होता है कि रोग तभी प्रकट होता है जब जोड़ी के दोनों एलील विकृत हो जाएं, इसी को रिसेसिव कहते हैं। नेक्स्ट है अर्जित रोग, एक्वायर्ड डिजीज। अर्जित रोग, एक्वायर्ड डिजीज, ये जीवाणु जनित रोग होते हैं, विषाणु जनित रोग होते हैं, प्रोटोजोआ जनित रोग होते हैं, कवक जनित रोग होते हैं और कृमि जनित रोग, बहुत सारे जनित रोग होते हैं। देखते हैं नेक्स्ट कैसे होते हैं। सबको अलग अलग डिवाइड करने से पहले थोड़ा सा दो तीन रोगों को आपको दिखाते हैं जो सामान्य है, हमारे दैनिक जीवन में सामान्य है, उनको समझते हैं। लक्षण, अगर आपको उल्टी दस्त हो रही है, तेज बुखार आया है और जोड़ों में दर्द हो रहा है, लक्षण क्या है? आपको उल्टी दस्त हो रही है, तेज बुखार आया है, जोड़ों में दर्द हो रहा है और आप गए दवा लेने डॉक्टर के पास मेडिकल से, उन्हें दवा दे दी और अगले आपको भेज दिया, सामान्य से बुखार उखार की दवा दे दी।
आप सही नहीं हुए, 2 दिन बाद फिर गए और बोले कि हमको उल्टी दस्त हो रहा है, तेज बुखार है, जोड़ में दर्द हुआ है, सही नहीं हुआ, तो आपको टेस्ट लिख कर देगा। टेस्ट लिखेगा और 3 टेस्ट लिखता है सामान्यतः। एक होता है विडल टेस्ट, एक टर्निकेट टेस्ट और एक होता है रैपिड डायग्नोस्टिक टेस्ट। ये तीनों टेस्ट सामान्यतः एक ही साथ हो जाते हैं, इसलिए तीनों टेस्ट को एक ही बार में वो लिख देता है। विडल टेस्ट, टर्निकेट टेस्ट और रैपिड डायग्नोस्टिक टेस्ट। अगर आपको विडल पॉजिटिव है, अगर रिपोर्ट आई और उस रिपोर्ट में विडल पॉजिटिव दिखा रहा है, विडल पॉजिटिव मतलब आपको टाइफाइड हुआ है, सीधा सा मतलब है कि आपको टाइफाइड हुआ है। और टाइफाइड को मियादी बुखार बोलते हैं, आंत्रशोथ भी बोलते हैं, मोती झरा भी बोलते हैं और स्लो फीवर, सब इसी का नाम है टाइफाइड का है। इसमें क्या होता है, पैथोजेंस होता है, बैक्टीरिया द्वारा ये रोग होता है। ये टाइफाइड रोग बैक्टीरिया के द्वारा होता है। इसमें होता है सल्मोनेला टाइफी बैक्टीरिया। टाइफी शब्द आ गया मतलब टाइफाइड से बना टाइफी, तो सल्मोनेला टाइफी बैक्टीरिया, ये पैथोजन इसमें ही होता है, इसी के कारण ये रोग होता है। फैलता कैसे है? दूषित जल और भोजन से फैलता है। दूषित जल खाएंगे, दूषित भोजन खाएंगे जिसमें ये बैक्टीरिया लगा हो कहीं से आकर, तो इसलिए वो भोजन आप बीमार पड़ सकते हैं, आपको ये रोग हो सकता है। सिम्टम क्या होता है? सिम्टम तो आपको पहले ही दिखा दिया, लक्षण क्या होता है। एक और सिम्टम आंतरिक सिस्टम होता है कि आंतों में संक्रमण हो जाता है इस रोग में अगर टाइफाइड है तो। इसके लिए वैक्सीन क्या दी जाती है? टैब दी जाती है। टैब का मतलब होता है typhoid, paratyphoid, A and B, A और बी। टैब का यह अर्थ होता है टाइफाइड एंड पैराटाइफाइड, और ए बी का मतलब A B, typhoid paratyphoid A B, इसको बोलते हैं टैब वैक्सीन। तो इसके लिए टैब वैक्सीन दी जाती है। ट्रीटमेंट क्या है? एंटीबायोटिक्स। क्यों? क्योंकि ये बैक्टीरिया से होने वाला रोग है ना, और जहां भी बैक्टीरिया से रोग होने वाला होगा उसमें एंटीबायोटिक्स दी जाती है। वायरस से अगर होने वाला रोग है तो इसमें लक्षणात्मक उपचार किया जाता है। लक्षणात्मक मतलब कि लक्षण देखकर आपको किस प्रकार का रोग है उसी प्रकार की दवा दे दी जाएगी, इसे बोलते हैं लक्षणात्मक उपचार। लेकिन अगर बैक्टीरिया से होने वाला रोग है तो इसमें एंटीबायोटिक्स दी जाती है। अभी आपका रिपोर्ट आया था तो विडल टेस्ट था। अब सपोज करें कि विडल टेस्ट आपका रिपोर्ट में विडल टेस्ट पॉजिटिव नहीं आया है, टार्निकेंट पॉजिटिव आया है। टार्निकेंट अगर पॉजिटिव आया है तो आपको फिर डेंगू हुआ है, तो फिर डेंगू अथवा इसी को बोलते हैं हड्डी तोड़ बुखार, तो आपको डेंगू अथवा हड्डी तोड़ बुखार हुआ है। ये कैसे होता है? ये वायरस से होने वाला रोग है, राइबोफ्लेवी वायरस। वायरस का नाम क्या है? राइबोफ्लेवी वायरस, तो वायरस से होने वाला रोग है। ये मादा एडिस एजिप्टाई मच्छर, एक मच्छर का नाम है, ये वेक्टर होती है। वेक्टर आप समझते हैं, पीछे अभी इसी चैप्टर में बता चुके हैं वेक्टर क्या होता है। एक वेक्टर होती है मादा एडिस एजिप्टाई मच्छर, मादा होती है यानी कि फीमेल होती है मच्छरों में ये, इसके काटने से ये रोग होता है। इसके पास ये वायरस होता है राइबोफ्लेवी वायरस, और ये काटता है मादा मच्छर तो तुरंत ये वायरस हमारे शरीर में आता है और डेंगू हो जाता है।
ये मादा होती है, फीमेल होती है, याद करेंगे क्योंकि फीमेल ही बहुत ज़्यादा रोग देती हैं। इसके दो स्टेज हैं। अगर सिम्टम की बात करें तो सिम्टम पहले ही बता चुके, उल्टी दस्त, तेज बुखार और जोड़ों में दर्द। और अगला सिम्टम क्या है, फर्स्ट स्टेज में 3-4 दिनों तक तेज बुखार रहता है, वह दर्द रहता है। 3-4 दिनों तक तेज बुखार और जोड़ों में दर्द रहता है। और सेकेंड स्टेज में क्या होता है, प्लेटलेट्स की कमी में, प्लेटलेट्स की संख्या में अचानक कमी होने लगती है, प्लेटलेट्स की संख्या कमी होने लगती है, आंतरिक रक्तस्राव होने लगता है, इसे डेंगू बोलते हैं। इसमें उपचार क्या है इसका, हमने बताया वायरस वाले रोगों में लक्षणात्मक उपचार किया जाता है, तो इसका उपचार लक्षणात्मक होता है, इसलिए खतरनाक होता है वायरस वाला। क्योंकि नेक्स्ट है, आपने अभी रिपोर्ट दिखाया डॉक्टर को, आपका वाइडल पॉजिटिव था, पॉजिटिव मान लीजिए कि नहीं था, टर्निकेंट भी पॉजिटिव मान लीजिए नहीं है, और आपका पॉजिटिव क्या है, रैपिड डायग्नोस्टिक टेस्ट पॉजिटिव आ गया, तो आपका फिर मलेरिया हुआ है, आपको फिर मलेरिया हुआ है। और मलेरिया किससे होता है, प्रोटोजोआ से होता है, प्लाज्मोडियम प्रोटोजोआ की वजह से मलेरिया होता है। ये मादा एनिफ्लीज मच्छर के काटने से होता है। वेक्टर्स में क्या होता है, मादा एनिफ्लीज मच्छर। डेंगू में कौन सा था, एडिप्ट एजेप्टाई मच्छर, मादा एडिज एजेप्टाई मच्छर था। और मलेरिया में मादा एनिफ्लीज मच्छर, यानी कि दोनों मादा है, दोनों फीमेल है, मच्छरों में फीमेल है, दोनों फीमेल ही खून चूसती है, फीमेल भी मार करती हैं। तो इसमें सिम्टम क्या है, सिम्टम तो पहले ही बता चुकी है, उल्टी दस्त, तेज बुखार, जोड़ों में दर्द। और अगला सिम्टम है आरबीसी में कमी। आरबीसी में कमी मतलब खून में कमी, खून की कमी और सिर दर्द। इसमें ट्रीटमेंट क्या होगा, ट्रीटमेंट के तौर पर मलेरिया में कुनैन दवा दी जाती है, कुनैन सल्फेट, कुनैन सल्फेट, कुनैन वृक्ष सिनकोना एक होता है, और पूछा जाता है एक बार बार क्वेश्चन, तो सिनकोना के वृक्ष से ही कुनैन प्राप्त की जाती है और उसको कुनैन सल्फेट में बदला जाता है, कुनैन सल्फेट में बदल के दवा दी जाती है। और एक होता है हाइड्रोक्सीक्लोरोक्विनोन, तो कुनैन सल्फेट और हाइड्रोक्सीक्लोरोक्विनोन ये दो दवा दी जाती है मलेरिया में। एक और लक्षण दिखाते हैं आपको, तीन रोगों का एक ही लक्षण फिर दिखाते हैं। आप रोगी के साथ, किसी रोगी व्यक्ति से के साथ असुरक्षित यौन संबंध करते हैं, किसी रोगी के साथ असुरक्षित यौन संबंध करते हैं तो आपको तीन रोग होते हैं, हो सकते हैं, या तो एड्स हो सकता है, या तो गोनोरिया जिसे सुजाक बोलते हैं ये हो सकता है, या तो सिफिलिस हो सकता है। अगर एड्स हुआ है तो ये वायरस की वजह से एड्स होता है। एड्स किसके कारण होता है, वायरस कारण, human immunodeficiency virus, human immunodeficiency virus, इसे ही बोलते हैं HIV virus. HIV virus, HIV का अर्थ होता है ह्यूमन इम्यूनोडिफिशिएंसी वायरस।
इसके कारण से होता है एड्स। ये रोगी के साथ असुरक्षित यौन संबंध से होता है। इसमें सिम्टम क्या होता है? बुखार आता है, गले में खराश, जोड़ों में दर्द, थकान और ग्रंथियों में सूजन होने लगती है। ट्रीटमेंट क्या है? वायरस की वजह से हो रहा है ना, ये वायरस की वजह से होता है तो लक्षणात्मक उपचार किया जाएगा इसमें। इसका टेस्ट क्या है? ELISA test. ELISA test पहले आपको एलिसा टेस्ट कराने के लिए बोलेगा। एलिसा टेस्ट कराएंगे आप, अगर आपको पॉजिटिव हो गए, आप एलिसा पॉजिटिव हो गया तो एक और टेस्ट दिया जाएगा, वेस्टर्न ब्लॉट टेस्ट। अगर कोई व्यक्ति एलिसा पॉजिटिव होता है तो इसका सीधा सा मतलब ये नहीं है कि उसको एड्स हो ही गया है, हो सकता है हो गया, हो सकता है नहीं हो गया है। इसीलिए कंफर्म करने के लिए वेस्टर्न ब्लॉट टेस्ट किया कराया जाता है। और वेस्टर्न ब्लॉट भी पॉजिटिव हो गए, दोनों पॉजिटिव हो गए तो फिर एड्स हुआ है। यहाँ लिखा हो HIV plus होने का मतलब यह नहीं है कि रोगी को एड्स है, लेकिन अगर रोगी को एड्स है तो HIV अवश्य होगा। एलिसा, इसका फुल फॉर्म होता है एंजाइम लिंक्ड इम्यूनोसॉर्बेंट एसे। और HIV virus केवल रक्त से ही पोषण प्राप्त करता है। ये जो HIV virus है केवल रक्त में ही पोषण प्राप्त करता है। तो कैसे हो सकता है? असुरक्षित यौन संबंध से हो सकता है, या किसी व्यक्ति का रक्त ब्लड किसी व्यक्ति को चढ़ा रहे हैं दूसरे व्यक्ति को, और उस व्यक्ति को पहले से एड्स है तो दूसरे व्यक्ति में HIV चला जाएगा, उसको भी हो जाएगा। अथवा इन्फेक्टेड नीडल, सुई जो इंजेक्शन दिया जाता है, इंजेक्शन से किसी व्यक्ति को इंजेक्शन दिए हैं और उस व्यक्ति को एड्स है और वही इंजेक्शन गलती से दूसरे व्यक्ति को दे दिए तो वो वायरस फिर HIV उसमें चला जाएगा। इस प्रकार से भी हो सकता है। मतलब किसी प्रकार से रक्त से संबंधित होना चाहिए, रक्त मिलना चाहिए तभी HIV पहुंच पाएगा, क्योंकि HIV केवल ब्लड में ही विकसित करता है, पोषण प्राप्त करता है। नेक्स्ट है असुरक्षित रोगी के साथ यौन संबंध से कौन रोग होता है? नेक्स्ट गोनेरिया, इसे सुजाक भी बोलते हैं। ये बैक्टीरिया की वजह से होता है। नेसेरिया गोनोराई बैक्टीरिया, गोनोराई शब्द इसमें आ गया मतलब गोनेरिया, तो नेसेरिया गोनोराई बैक्टीरिया रोगी के साथ असुरक्षित संबंध से यह भी होता है। इसमें क्या होता है, जननांगों में खुजली होने लगती है और घाव बन जाता है, चाहे मेल हो चाहे फीमेल हो, उसमें जननांगों में क्या होता है, खुजली होती है बहुत ज़्यादा, क्योंकि इसमें घाव बन जाता है और जनन क्षमता में कमी हो जाती है। ये गोनेरिया क्या है, बैक्टीरिया से होने वाला रोग है, तो इसमें एंटीबायोटिक्स दी जाएगी। टेस्ट क्या है इसका, नाट टेस्ट। नाट का मतलब न्यूक्लिक एसिड एम्प्लीफिकेशन टेस्ट, ये नाट टेस्ट इसके लिए कराया जाता है गोनेरिया के लिए। नेक्स्ट है सिफिलिस। रोगी के साथ असुरक्षित संबंध से नेक्स्ट रोग होता है सिफिलिस। ये बैक्टीरिया से भी होता है।
Treponema pallidum bacteria, Treponema pallidum bacteria, ये भी रोगी के साथ असुरक्षित संबंध से होता है और इस रोग में भी जननांगों में खुजली और घाव हो जाता है, जनन क्षमता में कमी आ जाती है। इसमें एक और कमी हो जाती है कि यादाश्त में भी कमी आने लगती है जब सिफिलिस होता है। तो यही गोनोरिया और सिफिलिस में अंतर है मुख्य रूप से। ये भी बैक्टीरिया से होने वाला रोग है, तो इसमें भी एंटीबायोटिक्स दी जाएगी। इसके लिए टेस्ट VDRL test कराया जाता है, VDRL test. अब है जीवाणु जनित रोग, बैक्टीरियल डिजीज। ऐसे रोग जो जीवाणु बैक्टीरिया से होते हैं। सभी प्रकार के बैक्टीरियल डिजीज में एंटीबायोटिक्स दी जाती है। एंटी और बायोटिक्स मतलब बैक्टीरिया, तो बैक्टीरिया को खत्म करने वाला एंटीबायोटिक्स। वैक्सीन के आधार पर तीन रोग देखेंगे एक ही बार में। एक होता है DPT vaccine, DPT vaccine याद कर लेंगे, वैक्सीन क्या नाम है, DPT vaccine. D for diphtheria, P for pertussis और टी फॉर टिटनेस, इसका फुल फॉर्म ये है। तो डीपीटी वैक्सीन की वजह से तीन रोग कैसे होगा, डिप्थीरिया जिसे गला घोंटू बोलते हैं, परच्यूसिस जिसे काली खांसी बोलते हैं, और टिटनेस लॉकजा। डिप्थीरिया पैथोजन क्या होता है, कार्बीबैक्टीरियम डिप्थीरियाई। बैक्टीरियम शब्द है यानी कि बैक्टीरिया से होने वाला रोग है। डिप्थीरियाई, डिप्थीरिया से डिप्थीरियाई बना है। इन्फेक्शन रोगी के संपर्क से होता है ये डिप्थीरिया। और सिम्टम क्या होता है, गले में ठोस पदार्थ का जमाव और सांस लेने में कठिनाई होने लगती है डिप्थीरिया में। इसीलिए तो इसको गला घोंटू बोलते हैं, क्योंकि गले में ठोस पदार्थ का जमाव होने लगता है और जब ठोस पदार्थ का जमाव होने लगता है तो श्वास नलिका सिकुड़ने लगती है और श्वास लेने में प्रॉब्लम तकलीफ होने लगती है, इसलिए इसको गला घोंटू बोलते हैं। लगता है कि गला कोई घोट रहा है। टेस्ट, इसमें सिकनेट टेस्ट किया, सिक टेस्ट किया जाता है, SCHICK, सिक टेस्ट इसके लिए किया जाता है डिप्थीरिया के लिए। और ट्रीटमेंट, बैक्टीरिया से होने वाला रोग है तो एंटीबायोटिक्स दी जाएगी। और वैक्सीन पहले ही हमने बता चुके हैं, डीपीटी वैक्सीन, तो डीपीटी वैक्सीन। पर्च्यूसिस ये काली खांसी, ये हीमोफाइलस पर्च्यूसिस बैक्टीरिया से होने वाला रोग है। ये भी बैक्टीरिया से है, हीमोफाइलस पर्च्यूसिस बैक्टीरिया, इसमें पर्च्यूसिस शब्द आ गया यानी कि पर्च्यूसिस काली खांसी। ये रोगी के संपर्क से ये भी होता है। लंबे समय तक चलने वाली खांसी इसमें होती है और खांसते समय कुत्ते के बच्चे जो पिल्ले होते हैं, पिल्ले जैसी आवाज़ आती है खांसते समय, इसे पर्च्यूसिस बोलते हैं। इसके लिए टेस्ट कराया जाता है whooping cough test, whooping cough test, cough test इसमें कराया जाता है। और बैक्टीरिया से होने वाला रोग है तो एंटीबायोटिक्स दी जाती है इसमें। वैक्सीन क्या दी जाती है, डीपीटी वैक्सीन। डीपीटी वैक्सीन के लिए तीनों रोग है ये। नेक्स्ट टिटनेस, जिसे लाख जा कहते हैं, जा मतलब जबड़ा, जा मतलब जबड़ा और लाख, जबड़ा ही लाख हो जाता है इसमें। ये क्लस्ट्रोडियम टिटेनियाई बैक्टीरिया से है। इसका लिए पैथोजेंस क्या है, क्लस्ट्रोडियम टिटेनाई बैक्टीरिया। बैक्टीरिया मतलब बैक्टीरिया से होने वाला रोग है, टिटेनियाई मतलब टिटेनस।
संक्रमित सतह अथवा रक्त के संपर्क से होता है। रक्त के संपर्क से अगर किसी व्यक्ति का रक्त दूसरे व्यक्ति के पास चला जाए और उस रक्त में पहले से टिटेनस वाला बैक्टीरिया यानी कि क्लोस्ट्रीडियम टिटेनाई बैक्टीरिया हो तो अन्य व्यक्ति को भी टिटेनस हो सकता है। अथवा संक्रमित सतह से जहाँ जंग लगे हुए लोहे इत्यादि होते हैं, मुख्य रूप से जंग लगे हुए मेटल पर, जरूरी नहीं है कि जंग लगे हुए मेटल पर ही हो, ऐसे भी हो सकते हैं कहीं, लेकिन सामान्यतः जंग लगे हुए मेटल पर ये बैक्टीरिया पाया जाता है, क्लोस्ट्रीडियम टिटेनाई बैक्टीरिया। और जब उस लोहे से आपका कट लग जाता है तो आपके कट में ये बैक्टीरिया पहुंच जाता है, ब्लड में तुरंत ये बैक्टीरिया पहुंच जाता है। और जब ये बैक्टीरिया ब्लड में पहुंचता है तो आपको रोग टिटनेस दे देता है, लॉकजा देता है। इसमें क्या होता है, जबड़ा ही जाम हो जाता है, तो इसलिए मांसपेशियों में ऐंठन होने लगती है, कठोरता होती है, बेचैनी होती है और शरीर में संक्रमण होता है टिटनेस में। इसके लिए कोई टेस्ट नहीं है, बस आपको देखकर ही बताया जा सकता है। बैक्टीरिया से होने वाला रोग है तो एंटीबायोटिक्स दी जाएगी। और वैक्सीन क्या है, डीपीटी वैक्सीन के लिए तीनों रोग हैं तो वैक्सीन क्या है, डीपीटी। तपेदिक यक्ष्मा या ट्यूबरक्लोसिस जिसे टीबी बोलते हैं, ये माइकोबैक्टीरियम ट्यूबरक्लोसिस बैक्टीरिया यानी कि बैक्टीरिया से होने वाला रोग है ट्यूबरक्लोसिस यानी कि यक्ष्मा तपेदिक। प्रदूषण, जल या भोजन से और रोगी के संपर्क से ये रोग फैलता है। सिम्टम क्या है, श्वसन तंत्र में फेफड़े प्रभावित होते हैं, श्वसन तंत्र और फेफड़े प्रभावित होते हैं, इसलिए सांस लेने में तकलीफ होने लगती है। लंबे समय तक चलने वाली खांसी, जो खांसी लंबे समय तक आदमी खांसता रहता है और खांसते समय घड़ घड़ की आवाज़ आती है, क्योंकि श्वसन तंत्र प्रभावित हो चुका होता है ना, इसलिए घड़ घड़ की आवाज़ आती है। वजन में लगातार कमी आती है, शरीर यानी दुबला पतला होने लगता है, वजन में लगातार कमी आती है। इसके लिए वैक्सीन दी जाती है बीसीजी। बीसीजी का मतलब bacillus Calmette Guerin, bacillus Calmette Guerin, bacillus Calmette Guerin BCG इसकी वैक्सीन है। ट्रीटमेंट एंटीबायोटिक्स दी जाएगी, बैक्टीरिया से होने वाला रोग है तो एंटीबायोटिक्स दी जाएगी, plus DART system. DART system एक अलग सिस्टम होता है, इसके लिए उसका उपयोग किया जाता है। टेस्ट मेटाक्स टेस्ट है इसके लिए, मेटाक्स टेस्ट। नेक्स्ट है हैजा या विसूचिका, इसी को कोलेरा भी बोलते हैं। पैथोजन इसके लिए क्या है, वाइब्रियो कोलेरा बैक्टीरिया, ये भी बैक्टीरिया से होने वाला रोग है। कोलेरा शब्द आया इसमें, यानी कि वाइब्रियो कोलेरा बैक्टीरिया। ये कैरियर क्या है, मक्खी, यानी कि मक्खी के द्वारा ये फैलता है हैजा विसूचिका। मक्खी के द्वारा ये बैक्टीरिया दूसरे जल और भोजन, यानी कि भोजन हमारे तक, भोजन तक ये पहुंचा दिया। मक्खी क्या करती है, कहीं गंदगी में बैठती है और वहां जब बैठती है तो ये बैक्टीरिया इसके शरीर से चिपक जाता है, और ये मक्खी जब भोजन बैठती है तो ये बैक्टीरिया भोजन पर चला जाता है, और भोजन जब इंसान खाता है तो व्यक्ति की हैजा विसूचिका हो जाता है। दूसरी जल और भोजन से होता है। इसमें उल्टी दस्त, पेट दर्द और तेज बुखार होता है।
इसके लिए वैक्सीन दी जाती है ड्यूकोरल वैक्सीन। और ट्रीटमेंट क्या किया जाता है, बैक्टीरिया से होने वाला रोग है तो एंटीबायोटिक्स दी जाएगी और प्लस ORS दिया जाता है, ORS का घोल। ORS का मतलब है ओरल रिहाइड्रेशन solution. इसके लिए स्टूल टेस्ट कराया जाता है। कुष्ठ रोग है नेक्स्ट, कुष्ठ रोग या हेंसन या लेप्रोसी, इसके लिए खत्म हो जाएगा तो लास्ट में हम ये इसका ट्रिक भी बताएंगे एक ही बार याद करने के लिए। अभी डिटेल्स में देखें। इसके लिए पैथोजेंस क्या है, मायोकोबैक्टीरियम लेप्री बैक्टीरिया, बैक्टीरिया से होने वाला रोग है, लेप्री मतलब लेप्रोसी। इन्फेक्शन रोगी के संपर्क से होता है। दूरस्थ, इसमें इसका सिम्टम क्या है, जो दूरस्थ अंग है, दूरस्थ मतलब शरीर के जो दूर है, शरीर के दूर क्या है, अंगुलियां है, हाथ में पैर में, ये सब अंगुलियां हैं, यानी कि हाथ पैर की अंगुलियां, ललाट है शरीर से दूर, नाक, ये जो है यानी कि शरीर से बाहर जो है सामान्यतः ये दूरस्थ अंग गलने लगते हैं। इसका बहुत बड़ा ये लक्षण है लेप्रोसी का, ये बहुत खतरनाक बीमारी है। इसमें BCG vaccine दी जाती है। BCG का मतलब बेसिलस कालमेट गुरिन, अभी हमने बताया। इसके लिए टेस्ट क्या किया जाता है, लेप्रोमिन टेस्ट। लेप्रोसी है, लेप्री बैक्टीरिया से होता है, लेप्रोमिन टेस्ट दिया जाता है इसके लिए। नेक्स्ट काली मौत या प्लेग, इसके लिए पैथोजन्स है वार्सिनिया पेस्टिक्स बैक्टीरिया, यही बैक्टीरिया से होने वाला रोग है, वार्सिनिया पेस्टिक्स बैक्टीरिया। और इसमें रिजर्वर चूहा होता है और वेक्टर जिप्नोसिस जियोप्सिस होता है, ये चूहे से फैलता है। सिम्टम इसका है तेज बुखार और गैंग्रीन। गैंग्रीन मतलब कि शरीर के दूरस्थ अंग जो होते हैं वो गलने लगते हैं, इसे गैंग्रीन कहते हैं। वैक्सीन, इसके लिए कोई वैक्सीन नहीं है। और ट्रीटमेंट एंटीबायोटिक्स दी जाती है, बैक्टीरिया से होने वाला रोग है, एंटीबायोटिक्स दी जाएगी। और टेस्ट वाइसन स्किन टेस्ट इसके लिए किया जाता है। निमोनिया, नेक्स्ट निमोनिया पैथोजन इसके लिए है न्यूमोकोकस न्यूमोनियाई बैक्टीरिया। न्यूमोनियाई शब्द है यानी कि निमोनिया के लिए है, बैक्टीरिया से होने वाला ये रोग है न्यूमोकोकस न्यूमोनियाई बैक्टीरिया। ये संक्रमित जल या भोजन से होता है और रोगी के संपर्क से भी होता है ये न्यूमोनियाई बैक्टीरिया। सिम्टम्स में क्या होता है, तेज बुखार होता है, जुकाम, श्वसन तंत्र प्रभावित होता है इसमें, और फेफड़ों में संक्रमण होता है, श्वास लेने में कठिनाई होती है, श्वास लेने में कठिनाई होती है, फेफड़ों में संक्रमण होता है, श्वसन तंत्र प्रभावित होता है, इसीलिए तो श्वसन तंत्र प्रभावित, तभी तो फेफड़ों में संक्रमण होता है, तो श्वसन तंत्र प्रभावित हो जाता है और सांस लेने में इसलिए कठिनाई हो जाने लगती है। तेज बुखार जुकाम होता है, इसके लिए कोई वैक्सीन नहीं है। ट्रीटमेंट एंटीबायोटिक्स है, बैक्टीरिया से होने वाला रोग है, एंटीबायोटिक्स दी जाएगी इसके में। और इसका टेस्ट एक्सरे व लक्षण देखकर किया जाता है, पहले एक्सरे कराया जाएगा और उसके बाद लक्षण देखकर इसको बताया जाता है कि ये निमोनिया है। एंथ्रेक्स, नेक्स्ट है एंथ्रेक्स, इसमें पैथोजन है बैसिलस एंथ्रेसिस बैक्टीरिया। इसे जैविक हथियार के रूप में प्रयोग किया जाता है इस बैक्टीरिया को, इसीलिए इसे जैविक हथियार रोग को बोलते हैं एंथ्रेक्स को। बैसिलस एंथ्रेसिस बैक्टीरिया, बैक्टीरिया से होने वाला रोग है। जब बैक्टीरिया से होने वाला रोग है, ये दुधारू पशुओं में रोगी के संपर्क से होता है, ये पशुओं से में ज़्यादा फैलता है और पशुओं से मानव में फैल जाता है, तो दुधारू पशुओं में रोगी से के संपर्क से होता है।
सिम्टम क्या है इसमें? श्वसन तंत्र में संक्रमण होता है, सांस लेने में कठिनाई होती है और त्वचा पर घाव हो जाते हैं। जब श्वसन तंत्र में संक्रमण होगा तो सांस लेने में कठिनाई तो होगी ही और त्वचा पर घाव उत्पन्न हो जाते हैं। वैक्सीन इसके लिए क्या दी जाती है? एंथ्रेक्स वैक्सीन। एंथ्रेक्स रोग है तो एंथ्रेक्स वैक्सीन दी जाती है। ट्रीटमेंट, बैक्टीरिया से होने वाला रोग है तो एंटीबायोटिक्स दी जाती है और एंटीटॉक्सिन दी जाती है। एक्सरे व सीटी स्कैन इसके लिए किया जाता है, एक्सरे और सीटी स्कैन। खाद्य विषाक्तता, बाटुलिज्म या फूड पॉइजनिंग, इसके लिए Clostridium botulinum bacteria, Clostridium botulinum bacteria, Clostridium botulinum bacteria, ये बैक्टीरिया से होने वाला रोग है। बाटुलिनम मतलब बाटुलिनिज्म या खाद्य विषाक्तता। इन्फेक्शन कैसे होता है? संक्रमित डिब्बा बंद भोजन से। पैकेट वाले भोजन जो होते हैं जब एक्सपायर्ड हो जाते हैं और संक्रमित हो जाते हैं, अगर उनको आप खाएंगे तो आपको ये बैक्टीरिया आपके शरीर में पहुंच जाएगा और आप बीमार पड़ जाएंगे, आपको फूड पॉइजनिंग हो जाएगा, खाद्य विषाक्तता हो जाएगी। सिम्टम क्या है? मांसपेशियों तंत्रिका प्रभावित होती है और बेहोशी जैसे लक्षण भी आते हैं इसमें। इसके लिए कोई वैक्सीन नहीं है। ट्रीटमेंट, एंड बैक्टीरिया से होने वाला रोग है तो एंटीबायोटिक्स दी जाएगी और प्लस एंटीटॉक्सिन दी जाती है। टेस्ट, लक्षणात्मक टेस्ट किया जाता है, लक्षण देखकर टेस्ट कराया जाता है कि ये टेस्ट है कि नहीं है। जैसे <clears throat> आपको लक्षण देखा जाएगा कि ये लक्षण तो इस रोग का है तो उसको टेस्ट कराओ, क्या वो पॉजिटिव है नहीं है, फिर इस प्रकार से देखा जाता है, लक्षणात्मक टेस्ट इसमें किया जाता है। अब नेक्स्ट है वायरल डिजीज, यानी कि वायरस से होने वाले रोग या विषाणु से होने वाले रोग। सभी प्रकार के वायरल डिजीज में लक्षणात्मक उपचार किया जाता है। लक्षणात्मक उपचार का मतलब कि किस प्रकार का लक्षण है उसी प्रकार की दवा दी जाएगी। वैक्सीन के आधार पर तीन रोगों को एक साथ देखते हैं। MMR vaccine, MMR, M for mumps, दूसरा एम फॉर मीजल्स और R for rubella. Mumps measles rubella, mumps measles rubella, MMR vaccine. Mumps मतलब गलसुआ, मीजल्स मतलब खसरा और रुबेला मतलब जर्मन खसरा। ये तीन रोग हैं। मम्स गलसुआ कैसे होता है? पैरामिक्सो वायरस से, पैरामिक्सो वायरस। और मीजल्स कैसे होता है? रुबियोला वायरस से। और रुबेला कैसे होता है? रुबेला वायरस से। ये दोनों वायरस का नाम सेम है, ध्यान देंगे। रुबेला रुबेला वायरस से होता है, स्पेलिंग सेम है। और मीजल्स रुबियोला वायरस, इसमें वाई है, रुबियोला वायरस से होता है। इन्फेक्शन कैसे होता है? रोगी व्यक्ति अथवा वस्तु के संपर्क से होता है इन्फेक्शन। ये तीनों उसी प्रकार से होते हैं, रोगी व्यक्ति वस्तु के संपर्क से तीनों होते हैं। सिम्टम, तेज बुखार, पैरोटिड लार ग्रंथि में सूजन। तेज बुखार, ये वाला सिम्टम सब में है, तेज बुखार होता है। इसमें पैरोटिड लार ग्रंथि में सूजन हो जाती है मम्स में। मीजल्स में क्या होता है? चेहरा व गले पर लाल दाने आ जाते हैं, सांस लेने में कठिनाई होने लगती है। और जर्मन खसरा में क्या होता है? चेहरे व गले पर दाने पड़ने लगते हैं ब्लिस्टर टाइप के, और श्वास लेने में कठिनाई होने लगती है।
ट्रीटमेंट क्या है, क्योंकि ये वायरस से होने वाले रोग है तीनों, तो इसलिए लक्षणात्मक ट्रीटमेंट तीनों में किया जाएगा। वैक्सीन क्या है, हमने वैक्सीन के आधार पर इनको देखा है, तो तीनों के लिए MMR vaccine दी जाएगी। इसी प्रकार से दो रोग एक साथ देखते हैं, छोटी माता चिकन पॉक्स और एक है बड़ी माता स्मॉल पॉक्स या चेचक। यहाँ ध्यान देंगे उल्टा लिखा होगा, उल्टा ही होता है ये। बड़ी माता को स्मॉल पॉक्स बोला जाता है और छोटी माता को चेचक पॉक्स। बड़ी माता को एक और नाम देता है चेचक और छोटी माता को चिकन पॉक्स। पैथोजेंस में क्या होता है, छोटी माता में वेरिसेला वायरस और बड़ी माता में वेरियोला वायरस, दोनों नाम लगभग एक ही जैसे हैं। वेरिसेला वायरस छोटी माता में और वेरियोला वायरस बड़ी माता में। इन्फेक्शन क्या होता है, रोगी व्यक्ति वस्तु के संपर्क से होता है और ये भी रोगी व्यक्ति वस्तु दोनों इसी प्रकार से होते हैं। सिम्टम क्या होता है, तेज बुखार, शरीर पर संक्रमित द्रव से भरे दाने और जोड़े में दर्द होता है छोटी माता में। और बड़ी माता में शरीर पर दाने उभर आते हैं जिससे त्वचा पर अस्थायी दाग बन जाते हैं। आप किसी के त्वचा पर देखे होंगे, बूढ़े व्यक्ति के त्वचा पर बड़े बड़े दाने, तो वो क्या होते हैं, बड़ी माता चेचक के दाने होते हैं। ये वैक्सीन क्या दी जाती है, पॉक्स वैक्सीन, चिकन पॉक्स के लिए पॉक्स वैक्सीन छोटी माता के लिए, और बड़ी माता के लिए स्मॉल वैक्सीन। बड़ी माता को क्या बोलते हैं, स्मॉल पॉक्स बोलते हैं, उल्टा बोलते हैं ना, तो इसके लिए वैक्सीन स्मॉल वैक्सीन दी जाती है। दोनों वायरस से होने वाले रोग हैं, दोनों में लक्षणात्मक उपचार किया जाएगा। ये छोटी माता जो है जीवन में केवल एक ही बार होता है, चिकन पॉक्स जीवन में केवल एक ही बार होता है, और बड़ी माता जो स्मॉल पॉक्स है ये होता ही नहीं है, ये विश्व भर से उन्मूलित हो चुका है, पहले होता था ये। नेक्स्ट है पोलियोमाइलाइटिस। इसके लिए पैथोजन है एंटेरोवायरस। पोलियोमाइलाइटिस के लिए पोलियो जो होता है ना, जब आदमी लंगड़ा हो जाता है, इसके लिए पैथोजन है एंटेरोवायरस। आदमी बोलता है ना हवा लग गया इसको, तो हवा क्या है, वहीं पोलियो हो जाता है तो हवा लगता बोलता है इसको। इसमें वायरस क्या, पैथोजन क्या होता है, एंटेरोवायरस। वायरस से होने वाला ये रोग है, दूषित जल और भोजन से होता है, दूषित जल और भोजन पर ये वायरस आ जाता है। सिम्टम क्या है, आंतों में संक्रमण हो जाता है, रक्तस्राव, मांसपेशियों तंत्रिकाओं में संक्रमण हो जाता है, अस्थि मज्जा में संक्रमण होता है और इस आधार पर शारीरिक विकलांगता हो जाती है, क्योंकि अस्थि मज्जा में संक्रमण होता है तो हड्डियां कमजोर हो जाती है। वैक्सीन क्या है, पोलियो वैक्सीन। इसके लिए पोलियो है ना, तो इसलिए पोलियो वैक्सीन दी जाती है। और पोलियो वैक्सीन दो प्रकार की होती है, IPV और OPV। Polio vaccine दो प्रकार की होती है, IPV OPV। IPV मतलब इनएक्टिवेटिव पोलियो वैक्सीन और OPV मतलब oral polio vaccine. Inactivated polio vaccine इसको इंजेक्शन द्वारा दी जाती है, शरीर में जाकर एक्टिवेट हो जाती है। और OPV polio vaccine, oral polio vaccine मुंह में बूंदों के द्वारा दी जाती है, दो बूंद जिंदगी के।
इसके लिए कोई ट्रीटमेंट नहीं है, लक्षणात्मक होता है। नेक्स्ट है रेबीज, जलभीति या हाइड्रोफोबिया। रेबीज कुत्ते काटने से होता है। जलभीति क्यों बोलते हैं? क्योंकि भीति का मतलब होता है डर और जल का मतलब पानी, यानी कि पानी से डर लगने लगता है इसमें, इसलिए इसे हाइड्रोफोबिया बोलते हैं। फोबिया का अर्थ होता है डर लगना, हाइड्रो का मतलब पानी, तो हाइड्रोफोबिया पानी से डर लगना। इसके लिए पैथोजेंस क्या है? रेब्डोवायरस। कुत्ते, बंदर और बिल्ली तीनों के लार में रेब्डोवायरस होता है, इसलिए अगर कुत्ता, बंदर, बिल्ली काट दे तो रेबीज हो जाता है। रेबीज किसके कारण होता है? वायरस से, रेब्डोवायरस के कारण से होता है। इसमें हाइड्रोफोबिया होता है, जलभीति, जल से डर लगने लगता है। जल से डर क्यों लगता है? अगर कुत्ता, बिल्ली, बंदर काट दिया तो रेब्डोवायरस हो गया तो ठीक है, लेकिन जल से क्यों डर लगता है? क्योंकि मांसपेशियों में अकड़न होने लगती है। मांसपेशियों में अकड़न और विशेषतः गले की मांसपेशियों में अकड़न, पूरे मांसपेशियों में अकड़न होती है और ज़्यादा अकड़न कहाँ होती है? गले की मांसपेशियों में अकड़न। इसलिए जब आदमी पानी पीता है और जल को घोंटता है तो गले में अकड़न की वजह से बहुत तेज दर्द होता है गले में, और ऐसा लगता है किसी ने गला घोंट रहा हो, जैसे गलघोटी था ना उस प्रकार से। तो ये इसलिए पानी आदमी जल्दी पीना नहीं चाहता, पानी को देखकर डरने लगता है, इसलिए इसे हाइड्रोफोबिया बोलते हैं। जल को निगलने में अधिक कठिनाई होती है, इसलिए जल से डर लगने लगता है। इसके लिए वैक्सीन कौन सी है? रेबीज, रेबिडो वायरस है, रेबीज है तो एंटी रेबीज वैक्सीन दी जाती है। एंटी रेबीज कुत्तों में ये दी जाती है काटने से पहले, कुत्तों अथवा बंदर अथवा बिल्ली को दे सकते हैं ये काटने से पहले। ये वैक्सीन कोई भी हो, रोग होने से पहले ही दी जाती है वैक्सीन। इसके लिए ट्रीटमेंट क्या है? एंटी रेबीज इंजेक्शन दिया जाता है। मनुष्य में जब मनुष्य को जब ये काट देते हैं कुत्ता, बल्ली, बंदर, तो एंटी रेबीज का इंजेक्शन दिया जाता है। काटने के बाद रेबिड कुत्ता भी पागल हो जाता है तथा 15-20 दिन में उसकी मृत्यु भी हो जाती है। नेक्स्ट है यकृत शोथ या hepatitis ABCD virus, ABCD, hepatitis ABCD, चार प्रकार का हेपेटाइटिस होता है, इसे यकृत शोथ कहते हैं। ये हेपेटाइटिस वायरस से होता है, नाम के आधार पर ही है हेपेटाइटिस वायरस। दूषित जल और भोजन से होता है ये, और रोगी के संपर्क से होता है। इसका लक्षण क्या है? बुखार आता है, यकृत में संक्रमण, सूजन, जिससे यकृत का आकार बढ़ने लगता है, लीवर का आकार बढ़ने इसमें लगता है, और वजन में, लेकिन वजन में कमी आने लगती है। वैक्सीन इसके लिए क्या है? Hepatitis vaccine. Treatment क्या है? वायरस से होने वाला रोग है तो लक्षणात्मक उपचार किया जाएगा। और टेस्ट क्या है? हेपेटाइटिस BC के परीक्षण है तो एलिसा टेस्ट किया जाता है। वही एलिसा टेस्ट जो एड्स में किया जाता है। एड्स जब हमने अभी इसी चैप्टर में पढ़ाए थे एड्स रोग के बारे में, तो हमने बताया कि अगर आपको एलिसा टेस्ट आपको कराने के लिए बोला जाएगा और एलिसा पॉजिटिव अगर हो गए तो इसकी गारंटी नहीं है कि आपको एड्स हुआ है। हो सकता है एलिसा टेस्ट है तो हो सकता है आपको एड्स नहीं हुआ हो या यकृत शोथ हुआ हो, हेपेटाइटिस हुआ हो, ये भी तो हो सकता है ना। तो इसलिए एलिसा टेस्ट पॉजिटिव होने से गारंटी नहीं है कि एड्स हुआ। इसीलिए western blot test second stage में कराया जाता है। जब एलिसा पॉजिटिव आते हैं तो वेस्टर्न ब्लॉट टेस्ट कराया जाता है कंफर्म करने के लिए कि एड्स है कि नहीं है। तो एलिसा टेस्ट यकृत शोध के लिए भी दिया जाता है, कराया जाता है।
नेक्स्ट है इन्फ्लुएंजा, जिसे फ्लू बोलते हैं। इन्फ्लुएंजा फ्लू, फ्लू दो प्रकार का होता है, स्वाइन फ्लू और bird flu. Swine flu H1N1, H1 और N1 होता है, और बर्ड फ्लू H5N1 होता है। H1N1 को स्वाइन फ्लू बोलते हैं और H5N1 को बर्ड फ्लू बोलते हैं। HN का मतलब होता है ह्यूमोग्लूटिन न्यूरोमिनेडेज, HN का फुल फॉर्म है, आपको याद नहीं करना है, बस इसको जान लीजिए। स्वाइन फ्लू में H1N1 और बर्ड फ्लू में H5N1। Influenza flu ये आर्थोमिक्स वायरस से होता है, वायरस से होने वाला रोग है, रोगी के संपर्क से होता है। तेज बुखार, जुकाम, खांसी, सांस लेने में कठिनाई इसके लक्षण हैं। और वैक्सीन इसमें इन्फ्लुएंजा वैक्सीन दी जाती है और स्वाइन फ्लू वैक्सीन दी जाती है। नाम पर ही है, वायरस से होने वाला रोग है तो लक्षणात्मक उपचार किया जाता है इसमें। नेक्स्ट है पीत ज्वर, येलो फीवर। पैथोजन क्या है? फ्लेवी वायरस, एडिज मच्छर के काटने से होता है ये, वेक्टर होता है एडिज मच्छर, फ्लेवी वायरस से होता है ये। इन्फेक्शन रोगी के संपर्क से। सिम्टम लक्षण क्या है? तेज बुखार, सिर दर्द, उल्टी दस्त। द्वितीय अवस्था में पीलिया के लक्षण दिखाई देते हैं, यानी कि शरीर पीला पड़ जाता है। ट्रीटमेंट, वायरस से होने वाला रोग है, लक्षणात्मक उपचार किया जाएगा। इसी प्रकार का होता है पीत ज्वर तथा जीका। इसी प्रकार से पीत ज्वर टाइप का होता है जीका। तो पीत ज्वर और जीका एक ही प्रकार के होते हैं, ये दोनों एडिज मच्छर के काटने से ही होते हैं और दोनों एडिज मच्छर में होता है फ्लेवी वायरस, तो फ्लेवी वायरस से ही दोनों होते हैं दोनों रोग, ये येलो फीवर, पीत ज्वर और जीका दोनों के लक्षण क्या है? तेज बुखार, सिरदर्द और उल्टी दस्त, दोनों के लक्षण है। एक होता है जो जीका वायरस में होता है माइक्रोसेफली, बस अंतर यही है पीत ज्वर में और जीका वायरस, जीका में। पीत ज्वर में शरीर का रोग पीला पड़ जाता है और जीका में क्या होता है? माइक्रोसेफली हो जाता है। माइक्रोसेफली क्या होता है? जीका संक्रमित महिला ठीक हो जाने पर, ये केवल महिलाओं के लिए है, महिला अगर किसी महिला को जीका संक्रमित हो जा गया है और अगर वो ठीक भी हो गई है, उसने उपचार कराया, ठीक भी हो गई, उसके बाद भी 3-4 महीने के अंदर, 3-4 वर्षों के अंदर अगर गर्भधारण करती है तो शिशु का मस्तिष्क का विकास नहीं हो पाता है, उसका शिशु का मस्तिष्क का विकास नहीं होता है और इसी को माइक्रोसेफली बोलते हैं। नेक्स्ट है SARS, severe acute respiratory syndrome. Severe acute respiratory syndrome, इसे सार्स बोलते हैं। इसके लिए पैथोजन क्या है? कोरोना वायरस, SARS-CoV-1, ये इसका पैथोजन है। वायरस से होने वाला रोग है, रोगी के संपर्क से होता है। लक्षण इसके क्या है? श्वसन पथ में संक्रमण, फेफड़े में प्रभावित होते हैं और श्वास लेने में कठिनाई होती है। जब श्वसन पथ में ही संक्रमण हो जाता है, श्वसन पथ में, तो फेफड़े प्रभावित होंगे और जब श्वसन पथ संक्रमित है तो सांस लेने में कठिनाई होगी ही। वैक्सीन क्या दी जाती है? कोविशील्ड वैक्सीन दी जाती है इसके लिए। और ट्रीटमेंट क्या है? वायरस से होने वाला रोग है ना, तो लक्षणात्मक ट्रीटमेंट किया जाता है। और टेस्ट क्या है? Rapid antigen test.
कोविड-19 सार्स का टेस्ट क्या है? Rapid antigen test. कोविड-19 उसका एक सार्स में से एक है वो। नेक्स्ट है इबोला और निपाह, दो को एक साथ देखते हैं, दोनों एक ही जैसे हैं। इबोला का इबोला वायरस है पैथोजन, और निपाह का निपाह वायरस है। इबोला फल चमगादड़ के, इसमें रिजर्वर फल चमगादड़ होता है, दोनों में रिजर्वर फल चमगादड़ होता है। फल चमगादड़ रिजर्वर क्यों होता है? क्योंकि उसके शरीर में पहले से पैथोजन तो होता जरूर है, लेकिन वो मनुष्य इसके शरीर तक नहीं पहुंचाता है, वो फलों तक पहुंचाता है, इसलिए उसको रिजर्वर बोलते हैं। फल चमगादड़ से होता है, चमगादड़ में जो इबोला वायरस होता है और निपाह वायरस होता है, उसकी वजह से होता है। इन्फेक्शन संक्रमित फलों से, रोगी के संपर्क से और चमगादड़ के संपर्क से, क्योंकि चमगादड़ फलों पर जाकर बैठते हैं तो संक्रमित फलों को खा लेंगे, अथवा चमगादड़ के संपर्क में आ जाए, अथवा जिसको वो रोग हुआ है उसके संपर्क में आ जाए, तो ये तीनों से होता है। और ये भी वहीं से होता है, वहीं इसमें भी होता है, चमगादड़ के संपर्क, संक्रमित रोगों से, फलों के संपर्क से। दोनों का सिम्टम क्या है? तेज बुखार, उल्टी दस्त और रक्त स्रावण। दोनों का सिम्टम है तेज बुखार, उल्टी दस्त और रक्त स्रावण। दोनों में क्योंकि दोनों वायरस से होने वाले रोग हैं तो दोनों में लक्षणात्मक उपचार किया जाता है। जीवाणु तथा विषाणु में अंतर क्या है? हम लोगों ने बैक्टीरिया, जीवाणु और वायरस विषाणु से होने वाले रोगों को देख लिए। अब देखते हैं कि जीवाणु और विषाणु में अंतर क्या है। जीवाणु और विषाणु, हालांकि थोड़ा बहुत पहले कोशिका वाले चैप्टर में भी हम बता चुके हैं इस बात को। जीवाणु एक कोशिकीय जीव होता है, सिर्फ एक ही कोशिका से बना होता है और अधिकांशतः ये कोशिका प्रोकैरियोटिक्स होती है। ये कोशिका अधिकांशतः प्रोकैरियोटिक्स, गारंटी नहीं है कि प्रोकैरियोटिक्स होगा, लेकिन अधिकांशतः प्रोकैरियोटिक्स होती है। और प्रोकैरियोटिक्स यूकैरियोटिक्स क्या होता है कोशिका वाले चैप्टर में आप जाकर देख सकते हैं, मैं बढ़ा चुका हूँ। वायरस क्या है? इसमें कोशिका होती ही नहीं है, ये अकोशिकीय जीव है और इसमें केवल एक बाहरी आवरण होता है जिसे कैप्सिड बोलते हैं, जो प्रोटीन से बना होता है। इस बात को भी हम पढ़ा चुके हैं उसमें कोशिका वाले चैप्टर में। तो इसमें कैप्सिड केवल होता है, इसमें प्रोटीन बनता है। और इस कैप्सिड में या तो डीएनए होता है या तो आरएनए होता है, या तो डीएनए होता है या तो आरएनए होता है इस कैप्सिड में, दोनों नहीं होते हैं। इसीलिए विषाणु दो प्रकार के होते हैं, जिसमें डीएनए होता है वो एक प्रकार एक वो हो जाता है, और जिसमें आरएनए होता है एक प्रकार होता है। विषाणु दो प्रकार के हो जाते हैं। इसलिए इसमें केवल आवरण कैप्सिड होता है जो प्रोटीन के एवं कार्बोहाइड्रेट से बना होता है। इसमें या तो डीएनए या तो आरएनए होता है, बता दिया मैंने। और बैक्टीरिया में क्या है, इसमें कोशिका झिल्ली तथा कोशिका भित्ति होती है। बैक्टीरिया में कोशिका झिल्ली भी होती है और कोशिका भित्ति भी होती है। हम लोगों ने जंतु वर्गीकरण में भी इस बात को पढ़ा है, मोनेरा संघ पढ़ा था, मोनेरा। तो मोनेरा संघ वो बैक्टीरिया का ही संघ था, तो वहां पर हम लोगों ने देखा था कि कोशिका झिल्ली और कोशिका भित्ति होती है, परंतु इसका कोशिका भित्ति सेलुलोज से नहीं बनी होती है। इसके केंद्रक में जीवाणु बैक्टीरिया के केंद्रक में डीएनए तथा आरएनए दोनों होता है, डीएनए आरएनए होता है।
अगर वो यूकैरियोटिक से बना है तो। अगर प्रोकैरियोटिक से बना है तो केंद्रक का विकास नहीं हुआ है अभी, डीएनए आरएनए और नग्न डीएनए होता है इसमें, यानी कि आवृत डीएनए नहीं होता है। वहाँ पर प्रोकैरियोटिक यूकैरियोटिक में देखे थे, अभी आपको यहाँ नहीं समझाएंगे नग्न डीएनए क्या होता है, लेकिन नग्न डीएनए इसमें होता था। और इसमें तो केवल एक आवरण होता है जिसमें या तो डीएनए या तो आरएनए होता है वायरस में। इसमें उपापचयी क्रियाएं होती है बैक्टीरिया में, और इसमें उपापचयी क्रियाएं नहीं होती हैं। क्यों नहीं होती है? क्योंकि इसमें डीएनए आरएनए होता है, भले ही नग्न डीएनए होता है लेकिन होता है, इसलिए उपापचयी क्रिया होती है। इसमें केवल एक ही होता है, इसलिए उपापचयी क्रिया नहीं होती है। यह सजीव है, बैक्टीरिया जो है, जीवाणु जो है सजीव है, क्योंकि एक कोशिका उसमें है, एक कोशिका है तो सभी लगभग क्रियाएं होती है, कुछ नहीं भी होती हैं क्योंकि अधिकांशतः प्रोकैरियोट्स से बने होते हैं तो कुछ नहीं भी होती हैं, लेकिन होती हैं अधिकांशतः। तो <clears throat> इसे सजीव मान सकते हैं, सजीव है। और विषाणु जो है सजीव भी नहीं है, निर्जीव भी नहीं है, यानी कि सजीव निर्जीव के बीच की कड़ी है। क्यों? क्योंकि इसमें कुछ होता नहीं है, केवल एक आवरण होता है, कैप्सिड होता है, और इसमें या तो डीएनए होता है या तो आरएनए होता है, दोनों नहीं होता है। तो इसलिए ये सजीव नहीं होता है, निर्जीव, इनएक्टिवेटेड होता है। जब किसी सजीव कोशिका के संपर्क में आता है तब ये सजीव बनता है। इस बात को हम पहले बता चुके हैं। नेक्स्ट है प्रोटोजोआ जनित रोग, प्रोटोजोअल डिसीज, पेचिस या अमीबिया, अमियाबेसिस, डायसेंट्री, ये रोग है। इसका कारण क्या है, पैथोजेंस क्या है? Entamoeba histolytica protozoa, Entamoeba histolytica protozoa से पेचिस होता है। इन्फेक्शन संक्रमित जल व भोजन से होता है। और सिम्टम लक्षण क्या है? आंतों में संक्रमण, पेट दर्द, अतिसार व मल के साथ रक्त, मल के साथ रक्त आता है, अतिसार, पेट दर्द और आंतों में संक्रमण होता है, तो पेचिस के लक्षण है। ट्रीटमेंट क्या है? एंटीबायोटिक्स और ORS दी जाती है इसमें। पायरिया, नेक्स्ट है पायरिडियोन्टिटिस, इसका पैथोजेंस क्या है? Entamoeba gingivalis protozoa, Entamoeba gingivalis protozoa, इससे पायरिया होता है, दांतों का रोग है पायरिया। इन्फेक्शन दूषित जल व भोजन से होता है। सिम्टम मसूड़े में संक्रमण होने लगता है, मसूड़ों में, दांतों के मसूड़ों में संक्रमण होता है, मुंह से तेज बदबू आने लगती है और मसूड़ों में सूजन होता है और खून आने लगता है मसूड़ों से, इसी को पायरिया बोलते हैं। इससे होता है एंटोमोइबा जिंजिवालिस प्रोटोजोआ से होता है, प्रोटोजोआ जनित रोग है। इसमें एंटीबायोटिक्स और स्केलिंग की जाती है, एंटीबायोटिक्स दी जाती है और स्केलिंग का मतलब होता है दांतों की सफाई करना है। सफाई मतलब ब्रश से सफाई नहीं, वो टेक्निक सफाई होती है, वो डॉक्टर करते हैं अपने स्तर से।
नेक्स्ट है कालाजार, ब्लैक फीवर या लिस्मानियासिस। कालाजार, ब्लैक फीवर, लिस्मानियासिस, इसके लिए पैथोजन क्या है? लिस्मानियासिस डोनोवानी प्रोटोजोआ, नाम पर ही है लिस्मानियासिस डोनोजाई प्रोटोजोआ। कैरियर्स क्या क्या है? रेत मक्खी, रेत मक्खी से ये रोग फैलता है, ये इस पैथोजन कारण, प्रोटोजोआ कारण। सिम्टम क्या है? शरीर पर ब्लिस्टर होने लगते हैं। ब्लिस्टर मतलब फोड़े फुंसी होने लगते हैं शरीर पर, बहुत ज़्यादा फोड़े प्रकार के होते हैं, उसी को ब्लिस्टर कहते हैं, और बुखार आने लगता है। इसके लिए एंटीबायोटिक्स दी जाती है ट्रीटमेंट में। नेक्स्ट है निद्रा रोग, स्लीपिंग सिकनेस या ट्रिप्नोसोमियासिस। ट्रिप्नोसोमियासिस या निद्रा रोग या स्लीपिंग सिकनेस, इसके लिए पैथोजेंस क्या है? ट्रिप्नोसोमा गैम्बियंस प्रोटोजोआ, नाम पर यह ट्रिप्नोसोसिस। और कैरियर क्या है? सीसी मक्खी इसका कैरियर है। पैथोजेंस क्या है? बायोलॉजिकल क्लॉक सिस्टम प्रभावित हो जाता है, और जब बायोलॉजिकल क्लॉक सिस्टम हम लोग ग्रंथि वाले चैप्टर, वो हार्मोन्स वाला चैप्टर देखेंगे तो उसमें पढ़ेंगे क्या होता है बायोलॉजिकल क्लॉक सिस्टम। तो बायोलॉजिकल क्लॉक सिस्टम प्रभावित होने से नींद अधिक आती है, व्यक्ति को समय से जाग नहीं पाता है, नींद अधिक आती है। इसके ट्रीटमेंट में एंटीबायोटिक्स दी जाती है। नेक्स्ट है कृमि जनित रोग, निमेटोडल डिजीज, हाथी पांव, स्लीपद या फाइलियोसिस या एलिफेंटियासिस। एलिफेंट हाथी, फाइलियोसिस बोलते हैं इसको, स्लीपद या हाथी पांव के लिए वैंक्यूरिया ब्रोंकाप्टी नेमेटोड्स है। वैंक्यूरिया ब्रोंकाप्टी नेमेटोड्स इसके लिए पैथोजेंस है। वेक्टर क्या है? एडिज व क्यूलेक्स मच्छर, ये भी मच्छर के काटने से होता है हाथी पांव। एडिज व क्यूलेक्स मच्छर काटने से। पैथोजेंस क्या है? वैंक्यूरिया ब्रोंकाप्टी नेमेटोड्स। सिम्टम क्या है, लक्षण क्या है? पैरों में लसिका के जमाव से अत्यधिक सूजन आती है। हाथी पांव मतलब हाथी जैसे मोटे मोटे पांव हो जाना। क्यों मोटे मोटे हो जाते हैं? क्योंकि लसिका का जमा हो जाता है पैरों में, और लसिका के जमा होने से सूजन आ जाती है और फूल जाते हैं पैर। लसिका क्या होता है? रुधिर, छना हुआ रुधिर लसिका होता है जिसमें कणिकाएं नहीं होती है, रंगहीन होता है लसिका। सर्कुलेटरी सिस्टम इसको बताएंगे। लसिका का अलग सिस्टम भी है, लिम्फ सिस्टम, छोटा सा सिस्टम है। ट्रीटमेंट इसके लिए क्या की जाती है? कृमिनाशक दवाएं दी जाती है। कृमि से होने वाला रोग है, कृमिनाशक दवाएं दी जाएगी, और शल्य क्रिया यानी कि ऑपरेशन किया जाता है। नेक्स्ट है एस्केरियोसिस, इसके लिए पैथोजन है एस्केरिस निमेटेड्स। इन्फेक्शन दूषित जल और भोजन से होता है। सिम्टम पेट दर्द, वजन न बढ़ना और एनीमिया यानी खून की कमी। ट्रीटमेंट क्या है? कृमिनाशक दवाएं दी जाती है क्योंकि कृमि से होने वाला रोग है निमेटोड से। नेक्स्ट है कवक जनित रोग, फंगल डिसीज, बस एथलीट फुट, बस इसका पैथोजेंस देखेंगे किस पैथोजेंस कारण होता है। एथलेटिक फुट में क्या होता है, पैरों में संक्रमण होने लगता है, फुट है पैरों में संक्रमण होगा, इसके लिए पैथोजेंस क्या है, एपिडर्मोफाइटॉन फंगल्स। एपिडर्मोफाइटॉन, एपिडर्मो, जहां भी एपिडर्मो, डर्म आया है ना, डर्मो, जहां भी डर्म शब्द देखें वो त्वचा संबंधित होता है डर्म शब्द, इसलिए डर्मेटोलॉजिस्ट होते हैं त्वचा रोग विशेषज्ञ। तो एथलीट फुट क्या है, पैरों में संक्रमण होता है एपिडर्मोफाइटॉन फंगस के कारण। दाद, दाद खाज खुजली होता है ना, तो दाद रिंग वार्म जो होता है त्वचा में संक्रमण होता है, ये ट्रिफाइटॉन वायरस से होता है, ट्रिकोफाइटॉन वायरस, ट्रिकोफाइटॉन वायरस से दाद होता है। ऐसा होता है मोनियासिस, नाखून में संक्रमण होता है मोनियासिस, इसके लिए कैंडिडियासिस फंगस है। एस्परजिलोसिस, एस्परजिलोसिस ये फेफड़ों में से संबंधित रोग है और इसके लिए एस्परजिलोस फंगस है, नाम के आधार पर यह। नेक्स्ट है दमा, अस्थमा, श्वास से संबंधित बीमारी है दमा, और स्पिरेगुलस फंगिगेटिस फंगस इसके लिए पैथोजेंस है। नेक्स्ट है प्रदूषण जनित रोग। प्रदूषण जनित रोग ये जो है कि असंक्रामक रोग होते हैं। मरकरी से होने वाले रोग बार बार पूछते हैं, 3-4 है केवल, ज्यादा नहीं है। मरकरी से मिनी माता रोग होता है, मरकरी की कमी से मिनी माता रोग। कैडमियम की कमी से इटाई इटाई रोग होता है। आर्सेनिक की कमी से ब्लैक फुट होता है, आर्सेनिक काले रंग का ही होता है इसलिए ब्लैक फुट होता है। सिलिकॉन की कमी से सिलिकोसिस होता है, सिलिकॉन की कमी से सिलिकोसिस होता है, नाम पर यह। आर्सेनिक काले रंग का होता है इसलिए पानी का रंग जब काला पड़ता है ना, पानी रखने से पीला काला पड़ जाता है, आर्सेनिक की कमी से होता है, तो आर्सेनिक की अधिकता से, तो आर्सेनिक से क्या होता है, ब्लैक फिट हो जाता है, यहाँ से याद कर सकते हैं। इटाई इटाई सीडी कैडमियम से इटाई इटाई रोग होता है। आप ज़्यादा सीडी देखेंगे तो आपको कूट दिया जाएगा, तो कुटाई कुटाई हो जाएगी ज़्यादा सीडी देखेंगे तो। पहले सीडी हुआ करता, हालांकि आजकल सीडी नहीं होता है, तो सीडी आप देखेंगे तो आपकी कुटाई हो जाएगी, यानी कि कैडमियम से इटाई इटाई रोग होता है। मरकरी से मिनी माता रोग होता है, मरकरी, मरकरी आप ज़्यादा मरकरी जलाएंगे तो माता जी डांटने लगेगी, आपकी मिनी जो माता है, पर्सनल माता जो है, तो मरकरी से मिनी माता रोग होता है। एक चीज़ और रख लें, जब संक्रमण, सूजन व दर्द तीनों एक साथ हो, क्या क्या, संक्रमण, सूजन व दर्द तीनों जब एक साथ हो तो इसके लिए एक शब्द प्रयोग किया जाता है, आइटिस। आइटिस जैसे यकृत में, यानी कि यकृत में, लीवर में यदि संक्रमण और सूजन और दर्द हो तीनों एक साथ, तो इसे बोलते हैं हिपेटाइटिस। हिपैट का मतलब होता है यकृत, हिपैट का अर्थ होता है यकृत, और आइटिस का अर्थ अभी बताया हमने, संक्रमण, सूजन और दर्द, आइटिस का अर्थ, तो हिपेटाइटिस।
तो अभी के लिए इतना ही। ये पूरा जो है कि मानव रोग जो है खत्म होता है, मानव रोग का पूरा चैप्टर खत्म होता है। और इसके लिए ट्रिक क्या क्या है, याद कैसे करें, बस रोग के जो कंपटीशन में एक एक नंबर के पूछे जाते हैं उसके लिए कैसे याद करना है। हालांकि मैं उम्मीद करता हूं कि एक बार दो बार इसको बढ़िया से देख लेंगे तो ट्रिक की जरूरत तो नहीं पड़ेगी, क्योंकि एक दूसरे से संबंधित होते हैं ना, इसलिए ट्रिक की जरूरत नहीं पड़ती है। फिर भी आपको चाहिए तो 1-2 मिनट का Video Biology पॉइंट में जाकर देख सकते हैं, Biology पॉइंट एक प्लेलिस्ट है, उसमें मिल जाएगी। तो अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को शेयर कर दें, लाइक करें। धन्यवाद।